हमारे न्यू चैप्टर का नाम क्या है, सामने लिखा हुआ है आपके। Clear sir, okay done, करें स्टार्ट। सात बज के नौ मिनट हो गए हैं। सर चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम that is value of firm. ठीक है, ये चैप्टर मैं हर बार जो करवाता हूँ ना, थोड़ा उससे मैं सोच रहा हूँ इस पर डिफरेंट करवाऊं। बहुत आसान चैप्टर है और हम इस चैप्टर में क्वेश्चंस के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे, ना कि थ्योरी के ऊपर फोकस करेंगे इस चैप्टर में। ठीक है, तो देखते हैं सर, चैप्टर का नाम value of firm, तो स्टार्ट करते हैं क्योंकि जैसे यूजुअली मैं अपने हिसाब से सारी चीज़ें लिखता हूं और करता हूं तो वही करते हैं। हमारा चैप्टर का नाम है value of firm. यहाँ पे ना फर्म से कई लोग पार्टनरशिप फर्म समझ लेते हैं। फर्म से मतलब है कंपनी, किसी कंपनी की वैल्यू निकालो। और किसी भी कंपनी का अगर मैं वैल्यू निकालने की बात करूं तो एक ही फंडा है, सिंपल सा फंडा है किसी कंपनी की वैल्यू निकालने को, आप समझेंगे अगर तो। सर क्या फंडा है? कंपनी के अंदर देखा जाए तो तीन चीजें को अगर ऐड कर दें तो उसे कंपनी की वैल्यू मान लेते हैं। जैसे सर कंपनी के इक्विटी शेयर कैपिटल और क्या सर कंपनी का प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और सर कंपनी के सारे नॉन लॉन्ग टर्म बोरोइंग, या मैं कह दूं यहाँ पे डिबेंचर कह देता हूं। तो बहुत बेसिक और सिंपल वर्ड में अगर देखें ना तो किसी भी ऑर्गेनाइज किसी भी कंपनी का वैल्यू निकालने के लिए आपको ये चीजें पता चल जाए तो आप पता है इसको क्या कहेंगे सर, इसको कहेंगे हम value of firm. जैसे एक एग्जांपल से भी देख लो आप, मैंने कहा मेरे पास इक्विटी शेयर कैपिटल मान लेते हैं पांच हजार का है, मेरे पास प्रेफरेंस शेयर कैपिटल मान लेते हैं तीन हजार का है, और मेरे पास मान लेते हैं डिबेंचर जो है वो है सपोज करो एक हजार का। तो अगर मैं आपसे पूछूं बताओ इस फर्म का वैल्यू क्या है, तो बड़ी सीधी सी बात है, इन सभी को ऐड कर दोगे और फर्म का वैल्यू कितने हो गए, पांच और तीन आठ और एक नौ हजार। ये क्या है हमारा value of firm. बहुत सिंपल सी चीज है। लेकिन अब हमें समझना होगा सर ये वैल्यू, क्योंकि इक्विटी की दो वैल्यू होती है, एक जो होता है फेस वैल्यू और एक कौन सा होता है मार्केट वैल्यू। तो यहाँ पे कौन सा वैल्यू कंसीडर किया जाएगा? तो यहाँ पे जब value of firm निकालेंगे तो मार्केट वैल्यू हमेशा कंसीडर किया जाता है, क्योंकि हम फर्म की वैल्यू आज निकाल रहे हैं कि हमारे फर्म की वैल्यू कितनी है, तो आज की वैल्यू को कंसीडर किया जाएगा। <clears throat> तो यानी सर हमें इस चैप्टर में अगर value of firm पढ़ना हो तो हमें इन तीनों चीजों के बारे में एक-एक चीज की इंपॉर्टेंट और एक-एक चीज की अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। इसको शॉर्ट फॉर्म में मैं value of firm को जो है ना, शॉर्ट फॉर्म में पता है मैं क्या बोलूंगा, वी, वी से डिनोट किया जाता है। value of firm को शॉर्ट फॉर्म में किससे डिनोट किया जाएगा सर? वी से डिनोट किया जाएगा। V stand for value of firm. और इक्विटी को शॉर्ट फॉर्म में मैं ई से डिनोट कर सकता हूं, ई स्टैंड फॉर इक्विटी। और प्रेफरेंस शेयर को मैं पी से डिनोट कर सकता हूं और डिबेंचर को मैं डी से डिनोट कर सकता हूं। यानी E plus P plus D is equal to V, यानी value of firm. आगे छोटे-छोटे से वर्ड्स आएंगे उसको हम समझते जाएंगे। सर इस चैप्टर में क्या हमें value of firm ही सिखाया जाएगा? नहीं, value of firm के साथ-साथ हो सकता है, सपोज करो मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूं, आप मेरे एग्जाम्पल का जवाब दीजिएगा, ठीक है। एक नया न्यू एग्जाम्पल मैंने बता दिया, वी मेरा पंद्रह हजार है और इक्विटी मेरा छह हजार है और प्रेफरेंस मेरा, और प्रेफरेंस शेयर हर बार नहीं होगा, मान लो प्रेफरेंस शेयर हर बार थोड़ी ना होगा, आपने इतने क्वेश्चन किए प्रेफरेंस शेयर अक्सर नहीं होता है। इक्विटी तो बिना इक्विटी के तो भाई बिजनेस चल ही नहीं सकता, लेकिन प्रेफरेंस मैंडेटरी नहीं है। और मान लेते हैं आपसे मैंने पूछ लिया डिबेंचर बता दो क्या है, क्वेश्चन मार्क। तो मैं यहाँ पे आपसे value of firm थोड़ी ना पूछ रहा हूं, मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं यहाँ पे, आप डिबेंचर बताइए। तो कितना डिबेंचर होगा? सिंपल सी बात है, वी का फॉर्मूला क्या हो गया हमारा, ई इक्विटी प्लस में डिबेंचर, यहाँ फिलहाल, यानी वी का फॉर्मूला क्या हो गया सर, इक्विटी प्लस में डिबेंचर। अगर इक्विटी प्लस डिबेंचर है तो वी आपको पता है सर, वी कितना है हमारा पंद्रह हजार। बहुत बच्चों ने जवाब दे भी दिया ओरली में ही, और मैं इसको थोड़ा जिन बच्चों को नहीं समझ में आया उनके लिए कर देता हूं। इक्विटी कितने थे हमारे छह हजार, तो प्लस अगर डी देखें तो सभी बच्चों ने जवाब दे दिया कि सर डी यहाँ पे नौ हजार आएगा। यानी इस एग्जाम्पल से पता चला कि value of firm में आपसे value of firm नहीं पूछ सकता, वैल्यू ऑफ क्या पूछा जा सकता है, डिबेंचर। वैल्यू ऑफ क्या पूछा जा सकता है, इक्विटी पूछा जा सकता है और value of firm तो पूछा ही जा सकता है। यहाँ पे मुद्दे की बात है, हमारे जो जितने भी है इसको ई से डिनोट करेंगे इसके। अब हमें किसी का भी वैल्यू निकालने का ना, इसका हमें कॉस्ट भी जानना पड़ेगा, इसका हमें कॉस्ट भी जानना पड़ेगा। किस किस का कॉस्ट जानना पड़ेगा आप मुझे बताइए। चलिए, इक्विटी के कॉस्ट को किससे डिनोट करते थे? अभी आपने कुछ चैप्टर पढ़ा है, जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उनके लिए मैं बताऊंगा ही बताऊंगा। इक्विटी के कॉस्ट, कॉस्ट का मतलब जैसे होता है ना ब्याज का रेट, ऐसे हर किसी का रेट निकलता है। तो इक्विटी के कॉस्ट को ना हम के ई से डिनोट करते हैं, के और स्मॉल ई, बड़ी कैपिटल ई नहीं लिखना आपको, स्मॉल ई लिखना है। ऐसे डिबेंचर के कॉस्ट को पता है किससे डिनोट करते हैं हम? के डी। यानी इस क्वेश्चन में देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपसे के ई और के डी पे भी डिस्कशन किया जा सकता है। अगर मैं आपको, सिंपल सी बात है, मैं एक क्वेश्चन देता हूं, मान लो आपको मैंने दिया सर के डी, के डी दिया मैंने दस परसेंट, ठीक है, यानी डिबेंचर, और मैं अगर आपको डिबेंचर बताऊं कि हजार रुपए है, तो कौन बच्चा मुझे है जो कि इंटरेस्ट बता देगा? कौन बच्चा है जो कि मुझे इंटरेस्ट बता देगा? यहाँ पे डिबेंचर कितना है हमारा? हजार रुपए है, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? केडी का मतलब तो यही है ultimately rate of interest, tax ignore कर देते हैं अभी फिलहाल, तो कितना होगा इंटरेस्ट हमारा? सौ रुपए। यानी आपने बोला सर अगर आप ये चीज दोगे ये दोगे तो हम इजीली बता देंगे सौ रुपए। अगर सर आप इजीली सौ रुपए बता पा रहे हो तो मेरा दूसरा क्वेश्चन है, अगर सपोज करो, सपोज करो मैं ये चीजें छुपा दूं आपसे, ठीक है, ये चीजें छुपा दूं और मैं पूछ लूं आपसे आप डिबेंचर बता दो, मैं आपसे पूछ लूं कि आप मुझे डिबेंचर बता दो, तो कैसे बताओगे डिबेंचर आप? डिबेंचर बताने का तरीका सिंपल है, सौ इंटू में क्या करोगे आप, सौ डिवाइडेड बाय दस, यानी आप निकाल के बता सकते हो हजार, यानी जो कि आपका परसेंटेज होता है उसको रिवर्स कर देते हैं हम जाने के लिए, हमने पहले कुछ चीजें देखा है। तो इस चैप्टर में value of firm में value of firm निकालने के बहुत सारे तरीके हैं, हर किसी ने अपने अपने थ्योरम दिए हुए हैं। जैसे किसी चीज का आप देखोगे कई बार साइंस मैं बीच में थोड़ा सा लेता हूं कि साइंस में हर एक चीज को प्रूफ करने के अलग-अलग साइंटिस्ट ने, अलग-अलग वैज्ञानिक ने उसको प्रमाण करने के अपने-अपने अलग लॉज बोले हुए हैं। सेम अकाउंट्स के अंदर भी और एफएम के अंदर भी जो पूरे थ्योरी को जो फर्स्ट टाइम निकाला, तो यहाँ पे जो है बेसिकली चार लोगों का इन्वॉल्वमेंट हुआ। हमें बेसिक है तो और भी, लेकिन हमें चार लोगों के बारे में पढ़ना है। एक पढ़ना है हमें एम एम अप्रोच, यानी मोदी मिलर ज्ञानी, इनका नाम था एम एम अप्रोच। इन्होंने बोला भैया value of firm ऐसे निकलेगा। एक था नेट इनकम अप्रोच, तो नेट इनकम अप्रोच एक मेथड था, जिसने भी नेट इनकम अप्रोच निकाला उन्होंने बोला कि ऐसे निकलेगा value of firm. एक है ट्रेडिशनल अप्रोच, तो जिन्होंने ट्रेडिशनल अप्रोच करा उन्होंने कहा value of firm ऐसे निकाला जाएगा। एक था नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच, तो जिसने ऐसे बोला तो वो, तो पहले हम देख लेते हैं इस चैप्टर में तीन चार तरीके के अप्रोचेज हैं।
और ये अप्रोच ना सिर्फ अभी आपको सुनना है, इसको एप्लीकेबल बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि इसको एप्लीकेबल करने पे मैंने देखा है ज्यादातर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं नाम बता देता हूं क्योंकि सवाल के बीच में ना नाम आएगा कई बार, तो सिर्फ और सिर्फ मैं नेम यहाँ पे लिख देता हूं, ठीक है। चार है बेसिकली, इस चार का सिर्फ नेम लिखूंगा, कैसे क्या काम है उसकी बात नहीं करूंगा मैं। एक है सबसे पहले नेट इनकम अप्रोच, इस पे हम बाद में जब सवाल सीख लेंगे ना, प्रैक्टिकल क्वेश्चन कर लेंगे, तो फिर इन सारे अप्रोचेस के जो कि इनके अजम्पशंस हैं, जो इनके थ्योरी हैं, उनको समझने में हमें आसानी रहेगी। तो इसलिए हम क्या करने जा रहे हैं, नेट इनकम अप्रोच, इसको शॉर्ट फॉर्म में भी बोल देते हैं, एनआई अप्रोच बोल देते हैं, एनआई, ठीक है ना। मैं शॉर्ट फॉर्म जो, अ, क्वेश्चन के बीच बीच में आएगा और एग्जाम में भी ऐसा पूछा जाएगा तो वो मैं लिखता जाता हूं, बस नाम आपने देखना है कि भाई ऐसा नाम कुछ है, इसका क्या काम है हम बाद में देखेंगे। इसके बाद क्या है हमारा नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच। सर इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलोगे, एनओआई, ठीक है। दूसरा net operating income approach, NOI. तीसरा क्या है, तीसरा आपका है ट्रेडिशनल अप्रोच। मैं जानता हूं जब मैं ये लिख रहा हूं ट्रेडिशनल अप्रोच को कोई शॉर्ट फॉर्म में नहीं बुलाते, सिर्फ ट्रेडिशनल अप्रोच बोलते हैं। इसका क्या है, इसमें क्या करना है, आप लोगों के मन में ये बात जरूर आ रहा होगा, सर ये तो बता दो ये है क्या, करना कैसे है, नहीं है। तो मैं अभी के लिए बोलूंगा मैं इसके बेसिस पे सवाल नहीं कराऊंगा, मैं तो कॉन्सेप्ट बताऊंगा, सवाल होगा, सवाल होने के बाद एंड में सबसे लास्ट में मैं इन तीनों को कंपेयर करके दिखाऊंगा, या बीच में जब लगेगा मुझे कि आपको चीजें समझ में आने लगी है तो बीच में हम डिस्कस कर लेंगे। एक है एम एम अप्रोच, एक है M M approach, that is M M approach क्या होता है sir, Mody Miller approach, Mody Miller approach के नाम से है, ठीक है ना। तो यहाँ पे चार तरीके के अप्रोचेस हैं जो कि इस सवाल के बीच में आएंगे, लेकिन क्वेश्चंस को करते टाइम पे ये जो तीन पॉइंट्स हैं ना, आपको क्वेश्चंस को करते टाइम पे बिल्कुल भी नहीं पता लगेगा कि कौन से अप्रोच से क्या करना है। आपसे जो पूछा जाएगा वो वैलिड फाइंड कर लोगे। हाँ, एमएम अप्रोच सबसे आ, मतलब कि ज्यादा वैलिड माना जाता है, तो ये बिल्कुल अलग ही दे रखा है, तो इसको अलग करेंगे। तो अभी जो हम कुछ कॉन्सेप्ट करने वाले हैं उससे ये तीनों अप्रोच एक बार में निपट जाएंगे आपके, ठीक है ना। तो सर इसको करने के लिए कुछ बेसिक टर्म्स का पता होना जरूरी है। इसके अंदर बेसिक टर्म्स, सर बेसिक टर्म्स क्या क्या हो सकता है देखिए आप, जैसे कि वी, जैसे वी, वी क्या होगा, value of firm. इसके बाद ई, ई क्या होगा, इक्विटी। जैसे कि डी, डी क्या होगा, डिबेंचर। जैसे कि पी, पी क्या होगा, प्रेफरेंस शेयर। हालाँकि पी बहुत रेयर ही होगा। इसके बाद वर्ड होगा एक के ई, के ई क्या होगा, कॉस्ट ऑफ इक्विटी। सर इसके बाद वर्ड क्या होगा आपका, के डी, के डी क्या होगा, कॉस्ट ऑफ डिबेंचर। जिन बच्चों की आज फर्स्ट क्लास है ना, मैं सारी चीजें लिख रहा हूं, पिछले क्लास से इतना ज्यादा नहीं होगा, समझने की कोशिश करिएगा। जिन बच्चों ने पहले अगर ले रखी है क्लासेस स्टार्टिंग से, लीवरेज, value of firm, तो काफी बच्चों का ना यही डाउट आ रहा है सर पहले कौन सा करना है, तो मैं क्लास के एंड में आज ये भी बताऊंगा कि पहले जो नए बच्चे एनरोल हैं उनको कौन-कौन से चैप्टर्स करने चाहिए, ताकि वो लिंकेज एक बना रहे कि हमारा दिक्कत ना हो उसके अंदर, है ना। इसके बाद केडी के बाद आ जाएगा हमारा K P, cost of preference share, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा K O, that is cost of capital. और सर के ओ को ही हम क्या कहते हैं sir, W A C C, weighted average cost of capital भी कहते हैं, ठीक है। इसको weighted average cost of capital भी कहा जाता है, के ओ। ये तो कुछ एब्रीविएशन है जो कि वैलिड है, आप एग्जाम में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो और क्वेश्चंस के बीच-बीच में भी इस्तेमाल होगा। आप इसमें से आप चाहे तो पूरा वर्ड लिख लीजिए या फिर इसके शॉर्ट फॉर्म लिख लीजिए। अब कुछ एक फॉर्मूला ये यूज होंगे, उस फॉर्मूले के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। ये तो थे बेसिक टर्म्स जो कि यूज होंगे। अब बात करते हैं कुछ फॉर्मूला। बेसिकली फॉर्मूला कुछ नहीं है, बेसिकली इसमें है क्या आपने कर रखा है उसी को रिपीट कर रहा हूं। सर केई कैसे निकाला जाएगा? केई निकाला जाएगा अर्निंग, अरे।
केई। देखिए केई निकालने के बहुत तरीके होते हैं, दो तरीके होते हैं केई निकालने के, मैं दोनों लिखूंगा, लेकिन फिलहाल यहां पे और कुछ तरीका होगा केई निकालने का। क्या होगा सर? अर्निंग फॉर इक्विटी, इसको दूसरे वर्ड में बोल सकता हूं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, अगर प्रेफरेंस शेयर नहीं है तो, या earning after tax divided by equity. और सर ई का मतलब पता है यहाँ पे क्या है? मार्केट वैल्यू। वो हमेशा पता चल जाएगा आपको जनरली। अगर मैं वी दे दूंगा आपको पूरे फर्म का वी के भैया दस लाख रुपए पूरे फर्म का वी है, वी मैंने दे दिया दस लाख और ये मार्केट वैल्यू है, और मैंने डी बता दिया आपको तीन लाख है, तो आपसे अगर मैं बोलूं कि इक्विटी मार्केट वैल्यू निकाल के बता दो तो बहुत फट से बता दोगे निकाल के, दैट इज आपका सात लाख रुपए मार्केट वैल्यू आ जाएगा, ठीक है ना। तो एक तो इस तरीके से निकाला जा सकता है। हालांकि इसका एक और फॉर्मूला होता है, जैसे कि K E is equal to D one divided by P zero plus में जी। ये फॉर्मूला इस चैप्टर में इस्तेमाल नहीं होगा, इस चैप्टर में आपका बार-बार यही इस्तेमाल होगा। इस फॉर्मूले को मैं थोड़ा और डिजाइन से भी लिख सकता हूं। कैसे लिखोगे सर इस फॉर्मूले को? देखो पैट कैसे बनता है, ईबीआईटी, उसमें से माइनस क्या करते हो, इंटरेस्ट, और फिर इसमें क्या कर देते हो लास्ट में वन माइनस में टी, और डिवाइडेड बाय मैं इसको अगर कर दूं इक्विटी। यहां पे नंबर ऑफ इक्विटी नहीं है, वैल्यू है ये। ये क्या है सर? वैल्यू। कुछ बच्चे इक्विटी का मतलब नंबर मत समझ लेना, जहां पे नंबर आएगा। एक ये भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो मेरे से पूछेगा सर इस फॉर्मूले और इस फॉर्मूले में क्या फर्क है? मैं कोई फर्क नहीं है, वहां पे डायरेक्ट सब कुछ माइनस वाइनस करके मैंने प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ले लिया। यहाँ पे ये जो सारी चीजें हैं इसको सॉल्व करोगे तो आएगा ही हमारा क्या, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स डिवाइडेड। दोनों फॉर्मूला हमारा सेम है। चलिए सर एक फॉर्मूला हमने देख लिया, दूसरा फॉर्मूला देख लेते हैं। अगर दूसरे फॉर्मूले की हम बात करें तो के ओ, के ओ कैसे निकाला जाएगा sir? E B I T divided by V यानी value of firm.
value of firm. अब देखो जहाँ मैंने के लिखा है ना, तो हर कुछ ये परसेंटेज में एक बात ध्यान रखिएगा, जितने भी मैं के ई, के डी, के पी, के ओ बता रहा हूँ, ये सारी की सारी चीजें परसेंटेज में है, तो लास्ट में हंड्रेड लग जाता है। आपको एफएम के अंदर फाइनेंशियल मैनेजमेंट में हंड्रेड दिखाने की जरूरत नहीं होती, दिखा भी दो तो फर्क नहीं पड़ता और नहीं भी दिखाओगे तो कोई नंबर नहीं कटेगा, ठीक है ना। इक्विटी वैल्यू है, नंबर नहीं है, इसका क्या मतलब है, एक स्टूडेंट पूछ रहा है। जैसे कि मान लो मैंने बोला कि भैया मेरे पास दो हज़ार शेयर है और एक शेयर की वैल्यू पंद्रह रुपए है, तो कितने हो गए सर, तीस हजार। तो इक्विटी का मतलब यहाँ पे इक्विटी के जगह पे तीस हजार लिखे जाएँगे, ना कि दो हजार लिखे जाएँगे। इसका मतलब मैं ये बताना चाह रहा था, ठीक है। और सर अब ये फॉर्मूले से ना आप बहुत सारे फॉर्मूले बना सकते हो। मान लो आपको ईबीआईटी पता है और केओ पता है तो value of firm भी निकाल सकते हो आप, है ना। मान लो आपको value of firm पता है और केओ पता है तो ईबीआईटी निकाल सकते हो। तो मैं वो सारे फॉर्मूला ना बार बार बना के नहीं दिखा रहा, दूसरे वैसे तो दस और फॉर्मूले क्रिएट हो जाएँगे यहाँ पे, समझ रहे हो ना, दस और फॉर्मूले। आप इसी को इधर उधर करके, या फिर केई, आपको इक्विटी पता है, केई पता है तो पैट निकल सकता है, आपको पैट पता है, केई पता है तो वैल्यू ऑफ इक्विटी निकल सकता है। तो इसको आगे पीछे करके तीन तीन, देखो एक दो तीन है ना पॉइंट, तो यहाँ तीन फॉर्मूले बन सकते हैं यहाँ पे, और, और एक दो तीन पॉइंट है तो यहाँ और कितने फॉर्मूले बन सकते हैं, तीन, आगे पीछे करके। तो वो मैं नहीं लिख रहा, वो फॉर्मूले आपके बन जाएँगे खुद ब खुद जब क्वेश्चन करेंगे तो इक्वेशन बना लेंगे। एक है हमारा वी, तीसरा फॉर्मूला है वी। वी क्या है हमारा, ई प्लस में पी प्लस में, पी तो होता नहीं जनरली, डी, इन तीनों को जोड़ दे तो क्या आ जाएगा हमारा, वी आ जाएगा। तो ये बेसिकली तीन फॉर्मूले हर बार यूज होना है, ठीक है। ये तीन फॉर्मूले हर बार यूज होने हैं, ठीक है। इंटू हंड्रेड है ऑलरेडी, अभी हम कुछ क्वेश्चंस भी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है ना। इंटू हंड्रेड ऑलवेज होगा। पहले यहाँ तक देखो, ये फॉर्मूला समझ में आया? जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे होंगे उनको तो लगेगा ये यूज टू है, ये तो पहले ही देखा हमने सारी चीजें। जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उनके लिए सारी चीजें नई है, वो नई चीजें देख लो आप। इक्यू, ई का मतलब इक्विटी एब्रीविएशन लिखा, पहले ये देखो, ये सारी बातें समझ में आए तो फिर हम आगे चलते हैं, इनकम स्टेटमेंट बनाने जाते हैं और कुछ हम प्लान को देखेंगे कि किस तरीके से प्लान होगा। कुछ एक और एब्रीविएशन भी हो सकता है, वो मैं एब्रीविएशन वो भी लिख ही देता हूँ। और क्या-क्या हो सकता है, जितने मुझे अभी याद आए करते हुए वो मैंने लिख दिया।
एक टी होता है, टी तो हर किसी बच्चे को पता है ना, टी स्टैंड फॉर क्या होता है, टैक्स, तो वो मैंने लिखा नहीं है। टी स्टैंड फॉर क्या होता है, टैक्स, और आई स्टैंड फॉर इंटरेस्ट, वो चीजें मैंने लिखा नहीं यहाँ पे, बुक में लिखा हुआ है आपके, तो ये चीजें मुझे लगा पता है। आई का मतलब है यहाँ पे इंटरेस्ट और टी का मतलब होगा टैक्स, ठीक है, आई का मतलब होगा, और डी का मतलब है, जैसे मैंने डी शब्द इस्तेमाल किया है तो डी का मतलब होगा डिविडेंड। बाकी ये वाला फॉर्मूला तो यूज ही नहीं होता जनरली, ये फॉर्मूला बहुत रेयर ही रहता है कि यूज हो, ये आगे यूज होगा, अभी नहीं, बाद में यूज होगा, ठीक है। लीवरेज में ईबीटी से टी लेस करते हैं तो पैट आता है, बिल्कुल सही बात है। ईबीटी से टी लेस करते हैं तो ये देखो, ये वाला अगर इसमें से ये माइनस करोगे तो ईबीटी है, उसमें से टैक्स में माइनस करोगे तो पैट आएगा, तो पैट ही लिखा है मैंने, बिल्कुल सही बात है। नहीं, ईबीटी में से ईएटी टैक्स माइनस करते हैं ना अगर ईबीटी में से, तो ईएटी आता है, बिल्कुल सही बोल रहे हो, वही चीजें लिखी है यहाँ पे। आगे बढ़े, कुछ एब्रीविएशन मैंने नहीं लिखा है यहाँ, आप बोलोगे तो मैं लिख दूँगा, चलो लिख देते हैं, क्योंकि जो बच्चे बिल्कुल स्टार्टिंग से देख रहे हैं वो बोलेंगे सर कुछ चीजें तो हमें पता ही नहीं है। एक मिनट, ये क्या हो? लिख देते हैं कोई चीज, कुछ चीजें पॉइंट रह गई है ना, मैं बाद का ना फिर बच्चे डाउट हो जाता है उनका। टी का मतलब है यहाँ पे टैक्स, पी जीरो का मतलब है करंट प्राइस, ठीक है। और बताओ पी वन का मतलब क्या होगा? पी वन का मतलब जो मार्केट प्राइस है, एक्सपेक्टेड होता है जो कि ये प्राइस हो जाएगा, ठीक है। और डी का मतलब क्या है सर? डी जीरो का मतलब डिविडेंड, जो कि पेड हो चुका है। डी वन का मतलब क्या है सर, जो डिविडेंड विल पे करेंगे। ये सभी ना जैसे जैसे यूज होगा ना, यूज करना हम सीख जाएंगे। अब इनकम स्टेटमेंट पे आ जाते हैं और भी चीजें समझ लेते हैं। आपको ना हर बार जैसे मान लो आपको बता दिया जाएगा कि फंड जो है मुझे पांच लाख रुपए का इंतजाम करना है, या फिर मैंने बता दिया मेरा पांच लाख रुपए का सारा हिसाब किताब बनाना है, इसमें से थर्टी परसेंट डेट रहेगा। तो आपको पता होना चाहिए कि इक्विटी कितना होगा। थर्टी परसेंट का मतलब है डेढ़ लाख रुपए क्या होगा, सॉरी पांच या पंद्रह, हाँ डेढ़ लाख डेट होगा, तो बाकी का साढ़े तीन लाख क्या हो जाएगा हमारा, इक्विटी होगा। ऐसे ध्यान रखना है आपको। एक सर्टेन फंड बताया जाएगा, उस फंड के हिसाब से आपको एक पोर्शन बता देगा कि इतना डेट है या इतना इक्विटी है, दूसरे पोर्शन को आपको पता कर लेना है खुद ही कि ये चीजें कितना वैल्यू बचेगा। और ये जो फंड बताया मैंने दैट इज, ये आपको पता है क्या दिया जा रहा है, एक तरीके से वी दिया जा रहा है। चलिए हम ना एक, एक आध क्वेश्चन देख लेते हैं करके, तो अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। इनकम, पहले इनकम स्टेटमेंट देख लेते हैं कैसे कैसे होगा, क्वेश्चन ही देखते हैं डायरेक्ट, क्योंकि फिर इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे तो थोड़ा सा रहेगा। ये देखिए दो हज़ार बारह में पूछा गया है। हम, मैंने पहले आपसे क्या बोला, एक बार दोबारा रिवाइज करवा देता हूं मैं, हम कहाँ तक थे। Sir value of firm, value of firm, value मतलब फर्म की कीमत, फर्म की कीमत का मतलब जहां पे इक्विटी, डिबेंचर और प्रेफरेंस शेयर तीनों के मार्केट वैल्यू को ऐड कर दोगे वो क्या होता है, value of firm होता है। इसमें कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे। इसके बाद सर हमारे ये चार अप्रोचेस हैं, लेकिन क्वेश्चंस के बीच में पूछा जाएगा चार अप्रोचेस, तो सर इसको इस अप्रोच से कैसे करना है इसके ऊपर बिल्कुल ध्यान नहीं देना। आपको सवाल दिया होगा, आप पूरा आंसर निकालिएगा, लास्ट में बस थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से कंपैरिजन किया जाएगा, ना कि अप्रोचेस के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन होगा। कुछ एब्रीविएशन यूज होने हैं, कुछ शॉर्टकट यूज होने हैं, जो कि मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं सर। सर आई जो ई बी आई टी है माइनस इंटरेस्ट आंसर के लिए है, one minus T means E B T tax. अभी देख लेते हैं सौरभ, शुभम, जो भी रहेगा। Sir one plus C B D T, C B D T ना, अब सीबीटी हट गया है, कॉर्पोरेट सीबीटी नहीं है जैद, अब ना कॉर्पोरेट सीडीटी होता था, कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स, वो हट चुका है, सिलेबस का पार्ट ही नहीं है वो अब। ठीक है, धीरे धीरे चलिए आगे देखते जाएंगे। आइए एक आपके सामने क्वेश्चन है, पहले हम एक बार क्वेश्चंस को थोड़ा समय दें समझने के लिए, जैसे ही क्वेश्चन समझ में आएगा आपको पता चल जाएगा यूजुअली करना क्या है। कहता है हमारे पास दो ऑर्गेनाइजेशन है, एक एस लिमिटेड और एक टी लिमिटेड। तो मैं आपके सामने ना साथ के साथ फॉर्मेट भी कर लेता हूं। दो ऑर्गेनाइजेशन है तो दोनों के लिए एक ही बार काम करेंगे हम।
ज्यादा से ज्यादा एफएम का पार्ट ना इसी फॉर्मेट में जाता है हमेशा, ज्यादा से ज्यादा इसी फॉर्मेट में जाता है, जितने पार्ट हैं उसको डिराइव कर लीजिए। कहता है दो ऑर्गेनाइजेशन है, एक है हमारा एस लिमिटेड, यहाँ पे एस लिमिटेड लिख लेते हैं, और एक है हमारा टी लिमिटेड, यहाँ टी लिमिटेड लिख लेते हैं। एस लिमिटेड वाले का कर लेंगे, टी लिमिटेड वाले कर लेंगे। The same risk class, same risk class का मतलब, रिस्क का मतलब क्या होता है कि जैसे आप पैसे कहीं इन्वेस्ट करते हो तो कितने चांसेस है कि आपके पैसे वहाँ फंस सकते हैं या डूब सकते हैं, तो रिस्की कितना है। जैसे आपने किसी को पैसे दिए हैं तो कितने परसेंट रिस्क है वहाँ पे, तो सेम रिस्क क्लास कंपनी है, मतलब दोनों में एक ही तरीके से है। अगर आपको बोला जाए एस में इन्वेस्ट करोगे या टी में, तो बोलोगे भैया दोनों जगह सेम रिस्क है, तो कहीं भी हम कर सकते हैं। And identical all respect except the company S use डेप्ट, सभी चीजों में आइडेंटिकल का मतलब है एक समान है, लेकिन फर्क यह है कि एस जो है ना वो डेप्ट, एस, एस के पास कर्जा है और बाकी जो टी के पास होगा वो कर्जा नहीं होगा। यानी आप समझ सकते हो कई बार जरूरी थोड़ी है कि हर किसी कंपनी के अंदर डिबेंचर हो ही, नहीं हो सकता। किसी कंपनी में डिबेंचर इक्विटी प्रेफरेंस तीनों है, किसी कंपनी में सिर्फ इक्विटी है, किसी कंपनी में इक्विटी और डिबेंचर है, तीनों चीजें पॉसिबल है, है ना। तो वही कह रहा है कि एस के अंदर डेप्ट है, while the company T does not डेप्ट, कहता है टी के अंदर नो डेप्ट है, इसके अंदर कोई भी डेप्ट नहीं है और इसके अंदर एस में डेप्ट है। यानी क्या कहना चाह रहा है, टी के अंदर कर्जा है ही नहीं और एस के अंदर कर्जा है, और कर्जे का मतलब क्या, डिबेंचर, ठीक है। द लीवर्ड firm हैज, अब देखो लीवर्ड जिसके अंदर डेप्ट होगा ना, जिस कंपनी में डेप्ट होगा ना उसको हम लीवर्ड कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, लीवर्ड। और जिस कंपनी में डेट नहीं होता, नो डेप्ट, जिस कंपनी में डेट नहीं होता, इस बात को ध्यान रखिएगा, बार बार आएगा वर्ड, उसे अनलीवर्ड कहेंगे, ठीक है ना। लीवर्ड का मतलब कंपनी के अंदर कर्जा है, कर्जा है, और अनलीवर्ड का मतलब कर्जा नहीं है। इसका मतलब अनलीवर्ड में सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, इक्विटी होगा, और लीवर्ड में क्या होगा, इक्विटी और डेट दोनों ही दोनों होगा। समझ रहे हो बात आप? तो यहाँ पे कहता है कि द लीवर्ड firm, तो अब लीवर्ड बताओ कौन सा है, आप अभी मैंने समझाया, कहता है कि भैया एस के अंदर डेट है और टी के अंदर डेट नहीं है, तो द लीवर्ड firm है। लीवर्ड का मतलब किसकी बात कर रहा है, जिसके अंदर डेट होगा उसको क्या नाम दिया, लीवर्ड। तो यहाँ पे एस के अंदर डेट है और इसके अंदर डेट नहीं है, तो इसकी किसकी बात कर रहा है वो? एस की। कहता है the levered firm has nine lakh debenture carrying interest ten percent. कहते हैं कि भैया जो भी लीवर्ड फर्म आपके है, जो ऊपर बताया गया है उसके अंदर कितने का डिबेंचर है? नौ लाख का। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ डिबेंचर, कितने का डिबेंचर है सर इसमें? नौ लाख। रेट कितना है? तो सिंपल सी बात है, ऐसे लिखेंगे ना दस परसेंट डिबेंचर नौ लाख का, ठीक है। आगे कहता है both firm earn twenty percent operating profit their total assets. जितना भी इनका एसेट्स होता है उसके ऊपर बीस परसेंट दोनों फर्म कमा लेती है और एसेट्स का वैल्यू पंद्रह लाख दे रखा है। तो इसका मतलब सर ऑपरेटिंग प्रॉफिट का मतलब कहने का है ईबीआईटी। ईबीआईटी जो दोनों फर्म का है, और कितना है हमारा ईबीआईटी, कैसे निकला यहां लिखता जाता हूं। ईबीआईटी कैसे निकला सर? पंद्रह लाख एसेट्स है और इसके ऊपर कितने प्रतिशत? ट्वेंटी परसेंट, जो कि कितना आ गया? तीन लाख। तो यहां पे कहता है both firm earn operating profit. Operating profit का मतलब ईबीआईटी होता है। ईबीआईटी को ही क्या बोलते हैं हम? ऑपरेटिंग प्रॉफिट। ध्यान रखिएगा इस वर्ड को। तो ईबीआईटी कितना है? दोनों का सेम है, तो इसका भी क्या होगा? तीन लाख, और इसका भी क्या होगा? तीन लाख, ठीक है। यहाँ पे फर्म वर्ड ज्यादा यूज होगा, और मैंने बोला फर्म का मतलब क्या है? कंपनी से, क्योंकि डिबेंचर और शेयर्स तो भैया कंपनी में होता है, पार्टनरशिप फर्म में थोड़ी ना होता है। द कंपनी टैक्स ब्रैकेट पैंतीस परसेंट, कंपनी का टैक्स रेट पैंतीस परसेंट है, capitalisation rate, capitalisation rate all equity, यानी आपको क्वेश्चन में केई दिया जा रहा है। केई कितने दिया गया? ऑल इक्विटी। कहता है the capitalisation rate fifteen percent all equity share, यानी सर यहां पे आपको केई मिल गया। केई इसका भी कितने परसेंट है? पंद्रह परसेंट, और इसका भी कितने परसेंट होगा? पंद्रह परसेंट, दोनों का दे दिया केई, ठीक है। You are required to compute the value of S, S की वैल्यू बताइए और टी की वैल्यू बताइए। और यहां बोल रहा है नेट इनकम अप्रोच, इस इनकम अप्रोच को नहीं देखना, इसका क्या मतलब है, हम सीधा आंसर निकाल देंगे, ठीक है ना। अप्रोचेस थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाए गए हैं, प्रैक्टिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चा उलझ जाता है इसके अंदर, इसलिए भैया वी निकालना है आपको अल्टीमेटली we. अब वी निकालने के लिए क्या करोगे सर? पहले हम पूरा प्रोसीजर कर लें। वी निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? इक्विटी प्लस में डिबेंचर है तो डिबेंचर दोनों को जोड़ना है, वी आ जाएगा। बड़ी सिंपल सी बात है, कौन सा अप्रोच चल रहा है उसे छोड़ दीजिए आप, समझ में आ रहा है। अब भैया इसके अंदर तो इक्विटी होगा, इसके अंदर तो डिबेंचर होगा ही नहीं, तो सिर्फ इक्विटी को निकाल लेंगे, वही वी है। इसके अंदर इक्विटी और डिबेंचर दोनों निकालेंगे तो वी है। अब सर हमें डिबेंचर तो पता है इसके अंदर, इसमें से माइनस क्या कर दो, इंटरेस्ट। इंटरेस्ट माइनस करोगे तो ये कितना है हमारा नब्बे हजार। कुछ बच्चे बोलेंगे कैसे आया, तो नौ लाख पे टेन परसेंट ना, नब्बे हजार। यहाँ पे इंटरेस्ट होगा ही नहीं, तो जो हमारे पास रिजल्ट आया ये क्या आ गया हमारा ई बी टी, इसे बोलते हैं interest before, sorry earning before tax. अब इसमें से इसको माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा दो लाख दस हजार, और ये कितने आ जाएंगे हमारे तीन लाख आ जाएंगे। अब इसमें से हमें क्या माइनस करना होता है पता है, टैक्स को माइनस करना होता है। फाइनली टैक्स का रेट ब्रैकेट दे रखा है थर्टी फाइव परसेंट, तो टैक्स का रेट जो दे रखा है thirty five percent, that is दो लाख दस हजार का थर्टी फाइव परसेंट, तो तिहत्तर हजार पांच सौ, और इसका थर्टी फाइव परसेंट निकालेंगे हम, दैट इज एक लाख पांच हजार। समझ पा रहे हो बात, ठीक है। और इसके बाद माइनस करने के बाद जो पैसा बचता है वो क्या आ जाता है ई ए टी, और ये सारा पैसा किसके लिए होता है सर, इक्विटी वालों के लिए। तो तीन लाख माइनस में थर्टी परसेंट तो ये आ जाएगा, हाँ? तीन लाख माइनस थर्टी फाइव परसेंट तो ये आ जाएगा वन नाइन्टी फाइव, ये क्या आ जाएगा वन नाइन्टी फाइव। इसके बाद देखा जाए दो दस का थर्टी फाइव परसेंट ये आ जाएगा एक छत्तीस पांच सौ। अब बताइए वी निकालना है, आप ध्यान से सुनिएगा, वी निकालना है। सबसे पहले मैं जो क्वेश्चन पूछूंगा बताते जाइएगा। वी निकालने के लिए क्या क्या जरूरत पड़ती है, मैं वी का फॉर्मूला लिख देता हूं, थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर देते हैं इसको। वी का फॉर्मूला लिख देता हूं नीचे ताकि आपको याद आ जाए कि वी का फॉर्मूला क्या है। सर we का एक ही फॉर्मूला है, बड़ा सिंपल सा, ई प्लस में डी। यही फॉर्मूला तो सीखा हमने वी का। वी का क्या फॉर्मूला है, ई प्लस में डी। अब इस वाले फर्म में टी में तो भैया डी तो है नहीं, यानी ई पता चल जाए। ई का मतलब मार्केट वैल्यू ऑफ इक्विटी, और डी इस वाले फर्म में डी पता है, और इसमें भी ई पता कर ले और इसमें भी ई पता कर ले तो दोनों को हम निकाल सकते हैं वी। समझ रहे हो बात को? अगर इसमें आपको डिबेंचर पता है ना, अगर मैं इक्विटी की वैल्यू बता दूं तो दोनों को जोड़ दोगे, डिबेंचर और इक्विटी को, और यहां पे क्या लिख दोगे वी। यानी सर we क्या है, V is equal to E plus में डी, यही फॉर्मूला तो सीखा है। अब मुझे हर किसी में इक्विटी चाहिए। इक्विटी का क्या फॉर्मूला होता है सर? अब इक्विटी का फॉर्मूला मैंने पीछे बनाया नहीं था, आपको बनाना है। यहां देखिए मैंने के ई लिखा है यहाँ पे। इक्विटी का फॉर्मूला आप बता सकते हैं, इक्विटी को इधर करके आप निकाल सकते हैं। इक्विटी का फॉर्मूला फटाफट से आप ड्राइव करके बताइए क्या बन सकता है, इक्विटी कैसे निकल सकता है। सोचिए इक्विटी कैसे निकलेगा, क्योंकि इक्विटी के लिए आपको के ई चाहिए, के ई दे रखा है क्वेश्चन में, और पीएटी पैट यानी ईएटी या पीएटी बोल लो या ईएटी बोल लो, ये आपको ये भी पता है क्वेश्चन के अंदर, और ये पार्ट भी पता चल चुका है, है कि नहीं है? के ई पहले से दे रखा था और ये वाला पार्ट पता है, तो इक्विटी कैसे निकालोगे? इक्विटी का फॉर्मूला बना लो या इसी फॉर्मूले में आगे पीछे करके कर लो। मेरे से पूछो सर इक्विटी का फॉर्मूला आप बना के ही दिखा दो, तो मैं इक्विटी का फॉर्मूला कहां बनाऊंगा, किधर बनाए?
इधर बना देते हैं रफली, इधर बना देते हैं रफली। सर इक्विटी पता है क्या हो जाएगा, इक्विटी इज इक्वल टू आपका इक्विटी इज इक्वल टू हो जाएगा E A T divided by K E. अगर मैं सही बोल रहा हूं तो यही है, E A T divided by K E, और इंटू हंड्रेड रहता ही है तो लो मैंने लगा दिया हंड्रेड। आ, बच्चे कह रहे हैं sir K E divided by E A T, earning of K E गलत बोल रहा है आपने। आप इधर देखो, आप इसको यहां ले जाओगे, इसको नीचे ले जाओगे तो अर्निंग डिवाइडेड बाय होगा। मानसी का गलत है, पैट अपॉन में के ई के ई के ई, काफी बच्चों ने जवाब दे दिया। अगर आपको इतनी छोटी सी बात अगर समझ में आ गई तो मेरे हिसाब से अब मैं फॉर्मूला लगाऊंगा तो आपको ऑब्जेक्शन भी नहीं होगा। Is equal to P A T या ई ए टी लिखा है ना, तो ई ए टी लिखेंगे, सिमेट्रिक रखना है हमें, ठीक है। E A T divided by K E. पहले वाले क्वेश्चन में ई ए टी क्या है, one thirty six five hundred divided by K E कितना है, पंद्रह है, तो परसेंटेज की जगह पे मैं जीरो पॉइंट वन फाइव लिख लेता हूं। अब सौ लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने उसको खुद ही कन्वर्ट कर दिया, ठीक है ना। तो एक लाख छत्तीस पांच सौ डिवाइडेड बाय पॉइंट वन फाइव, तो ये आ गया सर नौ लाख दस हजार। दूसरे वाले का भी निकाल देता हूं, कुछ बच्चे बोलेंगे सर इसका भी निकाल के दिखाओ, तो इधर निकाल के दिखा देता हूं। कैसे आएगा, one ninety five divided by zero point one five, sir तेरह लाख आ गया ये। तो यहां पे क्या निकल के आ गया हमारा ये तेरह लाख। अब वी निकालिए, देखिए क्वेश्चन में कौन सा अप्रोच है उसे मत ध्यान दीजिए, आपने क्या निकालना है वी, और वी निकालने का फॉर्मूला स्टार्टिंग में ही देखा था। तो वी कैसे निकालोगे सर, आपका यहाँ पे क्या चाहिए, एक डिबेंचर और एक इक्विटी। इक्विटी ये रहा और डिबेंचर ये रहा, इक्विटी और डिबेंचर तो कितने होंगे, नौ लाख और नौ अठारह लाख। ये लो मैंने डायरेक्ट करा है यहाँ पे, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ जाना चाहिए। यहाँ पे क्या होगा सर, डिबेंचर तो है ही नहीं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तेरह लाख। यानी सर ये भी पॉसिबिलिटी है जब डिबेंचर नहीं होता है तो K is sorry E is equal to V माना जाता है। यही हुआ ना, इक्विटी भी यही था और वी भी यही हुआ। तो एक फॉर्मूला और मैं लिख दूं यहाँ पे कि कई बार ऐसा होता है हमारा, ये थर्ड पॉइंट है ना, कई बार ऐसा हो सकता है, पॉसिबल स्लैश करके लिख देते हैं कि आपका E is equal to V हो जाए, ठीक है, E is equal to V possible है, हो सकता है। अब मैं दूसरा क्वेश्चन पूछता हूं, के ओ, के ओ क्या होता है ओवरऑल, चलो अगले क्वेश्चन में आएंगे के ओ, नहीं तो मेरा तो मन कर रहा था इस क्वेश्चन में जो एग्जामिनर ने दिया है वो तो देता ही है, मैं इसके अंदर एक पार्ट और जोड़ लेता हूं, एक पार्ट और जोड़ देता हूं, अपनी मर्जी से जोड़ रहा हूं। के ओ भी निकाल के दिखाओ, चलो अब आप के ओ भी निकाल के दिखाओ, मैं अपनी मर्जी से ऐड कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। के ओ भी निकाल के दिखाओ, देखते हैं कितने बच्चों का आंसर आता है के ओ। मैं पीछे फॉर्मूला दिखा देता हूं, और या फिर मैं के ओ का फॉर्मूला देखो दिखा देता हूं आपको। क्या है हमारा के ओ का फॉर्मूला, ईबीआईटी अपॉन में value of firm. मैं इधर लिख देता हूं आपके सामने, अरे।
के ओ भी निकाल के दिखाओ भाई। के ओ होता क्या है? E B I T divided by V, इससे निकलता है के ओ। कितने बच्चे के ओ निकाल सकते हैं? जैद का ठीक है, दिया का ठीक है। के ओ बताइए, के ओ निकाल पाओगे इसमें? और के ओ बुक में नहीं पूछा गया, ये मैं पर्सनली पूछ रहा हूं आपसे कि आपको बस प्रैक्टिस हो जाए। बच्चों ने बताया सोलह लाख फिफ्टी सेवन थाउजेंड। किसका के ओ बताया, ये नहीं बताया। एस वाले का कितना आया? के ओ नहीं, के ओ तो परसेंटेज में sixteen point five seven, sixteen point five seven check कर लीजिएगा के ओ। दूसरे का के ओ बताओ, दूसरे का के ओ पता है बिना कैलकुलेशन के मैं बता सकता हूं, निकालो दूसरे का के ओ बताओ। नहीं एक मिनट, मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया क्या? मार्केट वैल्यू तेरह लाख, कितना आ रहा है ये? एक मिनट रुको, वी है तेरह लाख डिवाइडेड बाय तेरह लाख क्यों होगा? हाँ तो value of firm EBIT कितने, तीन लाख है ना, तो तीन लाख डिवाइडेड बाय तेईस परसेंट, तेईस परसेंट, तीन लाख, ठीक है तेईस परसेंट। अभी इसको ना हम बाद में एक चीज और पॉइंट है अभी मैं बता रहा हूं, तेईस पॉइंट क्या आ रहा था, जीरो सिक्स, और इसको मैं थोड़ा अलग कलर से भी कर देता हूं, ये तो मिट जाएगा। इसको याद रखना आगे चल के, इसके ऊपर और डिस्कशन होंगी अभी। इसको मैं कर देता हूं ग्रीन कलर से, ठीक है। तो ये वाले नीचे वाले पार्ट मैंने एक्स्ट्रा आपसे पूछा कि केओ बता दो, और बाकी का पार्ट आपका ये निकाला हुआ है आपकी किताब में, जिस बच्चे के पास है आपकी किताब के ही क्वेश्चन मैं कराता हूँ, तो आपकी किताब में देख सकते हो कि आपका आंसर मैच हो रहा होगा। और एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये, और ये क्वेश्चन पंद्रह नंबर में पूछा गया है एग्जाम में दो हज़ार बारह में। और ऐसा नहीं है कि अब नहीं आएगा, इतना पुराना है, दस साल ग्यारह साल हो गए, आते हैं अभी देखना, अभी दो हज़ार सत्रह अठारह उन्नीस बीस सारे क्वेश्चंस मिलेंगे जो इस टाइप के पूछे गए हैं। कैपिटलाइजेशन दोनों में क्यों लिखा है, क्योंकि सवाल में बोला था कि दोनों का फिफ्टीन परसेंट है। देखिए क्वेश्चंस में कहाँ कहता है फिफ्टीन परसेंट, कहता है capitalisation rate fifteen percent of all equity share, all, चाहे इसका हो चाहे इसका हो, इसलिए मैंने फिफ्टीन लिखा है। टी में इंटरेस्ट क्यों नहीं आया? टी का मतलब टैक्स होता है, इंटरेस्ट तो होता ही नहीं।
नहीं अभी और क्वेश्चन करेंगे ना, इतना थोड़ी कराने वाले हैं, अभी तो और क्वेश्चन भी करेंगे। एक और सवाल देखें प्रैक्टिस के पर्पस के लिए, फॉर्मूले आपको याद हो जाएंगे। क्वेश्चन एक और देख लेते हैं। चलिए देखिए थोड़ा सा ये देखो, पता नहीं कैसा क्वेश्चन दिख रहा है, हम देख लेते हैं कि ये हमें अभी कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। कैपिटल स्ट्रक्चर दे रखा है, ओहो value of firm भी दे दिया, सब कुछ दे दिया, इक्विटी सोलह परसेंट दे दिया, assume they find out the value of firm net income. ठीक है सर, आपको एम्प्लॉय पंद्रह परसेंट बारह लाख रुपए capital, the operating profit पाँच lakh has equity capital सोलह lakh, assume there is no taxes, find out the value of firm under net income और नेट ऑपरेटिंग पाँच लाख। ये आंसर है क्या? मेरे को तो लग रहा है ये आंसर भी कॉपी कर दिया, सॉल्यूशन नहीं लिखा। हाँ कोई बात नहीं। चलिए भाई ये क्वेश्चन वही मैं पढ़ रहा था, ये क्वेश्चन यहीं तक है, तो आपके सामने सिर्फ क्वेश्चन दिखेगा। ठीक है, एक क्वेश्चन ये है। चलिए आ जाइए, अगेन हम वही फॉर्मेट बना लेते हैं। कुछ बच्चे कहते हैं प्रोग्राम में ये नहीं, ऑनर्स में आप प्रैक्टिस करिए जी। अब बताओ प्रोग्राम वाले अगर ऑनर्स के भी क्वेश्चंस कर ले तो फिर पेपर सोचो आसानी आएगा फिर तो। और अगर ऑनर्स वाले क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है बच्चों को, सर ये टफ लग रहा है, तब मानूं मैं कि हाँ भाई प्रोग्राम वाले बच्चों को ऑनर्स वाले क्वेश्चन टफ लग रहे हैं तो नहीं कराने चाहिए। मुझे तो लगता है दोनों ही सेम है, एक रहेगा ये। ओहो चलिए सबसे पहले आपको क्या कहता है क्वेश्चन पढ़ लेते हैं एक बार। क्वेश्चन कहता है अपर्णा स्टील लिमिटेड एक कंपनी है, हैज अ एम्प्लॉयड फिफ्टीन परसेंट डेप्ट, और यहाँ पे पंद्रह परसेंट डेप्ट वाला बारह लाख रुपए का कर्जा है कैपिटल स्ट्रक्चर में। The net operating income of the firm पांच लाख, यानी क्वेश्चन ने ईबीआईटी दे दिया, ईबीआईटी, और कितने दे दिए आपको, पांच लाख दे दिया। इक्विटी कैपिटलाइजेशन रेट दे दिया आपको सिक्सटीन परसेंट, और क्वेश्चन में के ई दे दिया, इधर लिख देता हूं।
और क्वेश्चन में कहता है assume there is no tax, लो जी टैक्स भी नहीं है। Find out the value of firm, कौन सा अप्रोच है इसको छोड़ते हैं, value of firm निकालना है। तो भैया सबसे पहले इसमें से माइनस क्या कर दो, इंटरेस्ट। इंटरेस्ट माइनस करेंगे किस पे, क्योंकि डिबेंचर दे रखा था कितना, पंद्रह परसेंट, दैट इज बारह लाख। बारह लाख का पंद्रह परसेंट कितने होंगे निकालो, एक अस्सी माइनस करो, क्या आ जाएगा तीन लाख। ये आ गया हमारा ई बी टी, माइनस कर दो टैक्स। सवाल कहता है टैक्स जीरो है, तो यही क्या आ जाएगा ई एटी तीन लाख बीस हजार। और सर अब आपको वी निकालना हो तो वी क्या कहता है सर, वी निकालने के लिए आपको इक्विटी और प्लस में क्या करना होगा सर, डी करना होगा। सर डी सवाल में गिवन है, कितने डी है सर, बारह लाख। सर ई आपको निकालना पड़ेगा, ई निकालने का फॉर्मूला क्या है आपका, पी ई ए टी, अभी सीखा था ना, E A T divided by K E. E A T है आपका तीन बीस, ई और आपका के ई दे रखा है जीरो पॉइंट वन सिक्स, तीन बीस पॉइंट वन सिक्स, ये आ गया बीस लाख। तो अगर हम इसको टोटल कर दें तो वी आ जाएगा यहाँ पे सर, वी कितना आ जाएगा बत्तीस लाख। ठीक है, वी क्या आ गया बत्तीस लाख। तो ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस होंगे जो कि करना है, बच्चों ने बता भी दिया सर बी, वी आएगा बत्तीस लाख, दिया ने बता दिया, एकता ने अठारह लाख, अ, क्या बताया, एक अस्सी बता दिया। चलो ठीक है, आगे चलते हैं और भी क्वेश्चन देखते हैं। देखो अभी तक हमने जितने क्वेश्चंस किए और आगे भी जब करेंगे, अप्रोच को ध्यान में नहीं रखना, आपके सामने क्वेश्चंस है, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है, आंसर करना है। अप्रोच सिर्फ थ्योरी के अंदर हमें लिखना पड़ता है, वो भी कुछ अजम्पशंस है जो कि देखेंगे हम। कहता है O I limited belongs to the risk class to a risk class ten percent and expected EBIT आपका चार लाख है, the employ eight percent debt, debt कितना है eight percent structure, find out the value of firm and cost of equity, यानी के ई निकालना है। If the employ debt and अगर एम्प्लॉय का डेट कितना हो ट्वेंटी परसेंट, कहता है if the employ debt extent of twenty percent, अगर डेट हो जाए थर्टी परसेंट, डेट हो जाए fifty percent, the फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट आपको कितने का है? बीस लाख। अब बीस लाख है बोला तीन बार निकाल के बताओ। अगर डेट आपका हो कितने परसेंट? बीस परसेंट, तो बताओ क्या होगा वी. डेट आपका पैंतीस परसेंट हो तो बताओ वी क्या होगा। डेट आपका पचास परसेंट है तो बताओ वी क्या होगा आपका। हर किसी में बोल दिया। यानी इस सवाल के अंदर आपसे क्या पूछ लिया गया? केई पूछ लिया गया और वी पूछ लिया गया। ये दोनों इस सवाल के अंदर क्वेश्चन मार्क है। और रिस्क बोल रहा है ना, risk class, risk class, risk class का मतलब भाई साहब होता है केओ, और आपको केओ क्वेश्चन ने दे दिया है कितने परसेंट है? टेन परसेंट है। अगर केओ दे दे तो उसकी सहायता से आपको वी निकाला जा सकता है। अभी देखिए कैसे कैसे करेंगे, फॉर्मूला कैसे अप्लाई करने वाले हैं। तीन प्लान हो गए ना यहाँ पे सर, कितने प्लान हो गए? एक, दो और तीन। चलिए सर, तीन प्लान। प्लान नंबर वन में कितने परसेंट डेट? ट्वेंटी परसेंट डेट होगा हमारा कितने परसेंट? और रेट डेट का क्या है बताओ? डेट का रेट कितना है? आठ परसेंट है, तो सभी में आठ परसेंट होगा। और हमें फंड जो चाहिए, कितने का फंड बोल रहा है ये? जो फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट है वो कितने का है? तो सभी का परसेंटेज जो निकलेगा वो किस पे निकालेंगे? बीस लाख पे निकालेंगे। तो पहले वाले केस में ऑप्शन नंबर वन में बोलता है बीस परसेंट, तो कितना डेट होगा? चार लाख। समझ में आया कैसे चार लाख आएगा? ऑप्शन नंबर वन के अंदर, ऑप्शन नंबर वन के अंदर कैसे निकाला? बीस लाख का कितने परसेंट? पहले ऑप्शन में कहता है भैया ट्वेंटी परसेंट डेट लो, तो कितने आ गए? चार लाख आ गए। ऑप्शन नंबर टू के अंदर डेट कितने परसेंट? पैंतीस परसेंट, तो बीस का पैंतीस परसेंट कितने आ जाएगा? सात लाख। ऑप्शन नंबर थ्री में पचास परसेंट, तो कितने आ जाएंगे आपके पचास परसेंट? दस लाख। ठीक है, क्वेश्चन में आपको क्या दे दिया? केओ दे दिया। हालांकि क्वेश्चन में केओ दे रखा है ना आपको, केओ कितना दे रखा है आपको? दस परसेंट। वो तो हम उधर ही लिख रखा है, इधर लिखने की कोई जरूरत नहीं है। अब हम यहाँ पे लिख लेते हैं ईबीआईटी। सर ईबीआईटी क्वेश्चन में दे रखा है नहीं दे रखा? सर ईबीआईटी दे रखा है कि चार लाख रुपए, तो सभी केस में चार लाख ही मानना पड़ेगा आपको, क्योंकि एक ही फर्म है उसके ऑप्शन मल्टीपल है ये। अब माइनस क्या कर दो इसमें से? इंटरेस्ट, तो चार पे आठ कितने होंगे? बत्तीस हजार। सात पे आठ कितने होंगे? छप्पन हजार। दस पे आठ कितने होंगे? अस्सी हजार। मैंने डायरेक्ट निकाल लिया है, ठीक है। आ जाएगा आपका ईबीटी बत्तीस माइनस कर दोगे तो कितने आ जाएंगे? तीन लाख अड़सठ हजार। छप्पन माइनस कर दोगे तो कितने आ जाएंगे? तीन लाख चौवालीस हजार। अस्सी माइनस कर दोगे तो तीन लाख बीस हजार। माइनस क्या कर दो अब? टैक्स। सर टैक्स क्वेश्चन में दे रहा है या फिर नहीं दे रहा है, चेक कर लेते हैं। Financial structure find out the debt दे रखा है, टैक्स रेट नहीं पता। देखो बुक में पूरा क्वेश्चन आया नहीं आया ये, यहां तक बुक में देखो पूरा क्वेश्चन आया कि नहीं आया। क्वेश्चन क्वेश्चन है एक तो मेरे पास बुक भी तो टैक्स नहीं है ना, नहीं है। चलो टैक्स, तो टैक्स मान लेते हैं। ये सर आप हमें भी करना पड़ेगा ऐसे एग्जाम में, सिर्फ प्रैक्टिस के पर्पस के लिए कर रहा हूं। एक फॉर्मेट बन जाएगा ना, माइंड में एक स्ट्रक्चर बन जाएगा। देखो बुक के अंदर कई बार होता है इसको दूसरे फॉर्मूले पैटर्न पे कर देंगे, बुक के अंदर जैसे भी अलग अलग जगह पे अलग अलग पैटर्न में करेंगे, आंसर वही रहता है। लेकिन हमारे माइंड में एक पैटर्न बन जाएगा ना, ये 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 करना है, आंसर आ जाएगा, कुछ भी पूछ ले चाहे वो। चलो अब आ गया हमारा E A T, earning after tax, three sixty eight, three forty four, three twenty, ठीक है। अब आपको क्या पता है यहाँ पे सर? केओ पता है, केओ पता है। कितने केओ दे रखे हैं? दस परसेंट। तो हर किसी में क्या पूछा गया है? एक तो केई पूछा गया है, एक वी पूछा गया है। अगर आपको केओ पता हो, क्योंकि केओ का फॉर्मूला क्या बताया था सर आपने? सर मैंने बताया K KO is equal to EBIT divided by KO is equal to EBIT divided by क्या बताओ? डिवाइडेड बाय वी, ठीक है ना, डिवाइडेड बाय वी। ये फॉर्मूला हमने पीछे लिखा है। अब केओ पता है, ईबीआईटी पता है, तो वी निकल जाएगा इजीली। तो मैं सबसे पहले चलो वी निकालने का काम कर लेता हूं। वी क्या हो जाएगा हमारा, इसको सॉल्व अगर हम करते हैं तो वी क्या हो जाएगा हमारा, EBIT divided by KO. अब सर पहले वाले का अमाउंट भी लिख देते हैं। ईबीआईटी क्या है? चार लाख। केओ कितना है? दस परसेंट, जीरो पॉइंट वन, तो कितना आ गया? चालीस लाख, करेक्ट। दूसरे का क्या रहेगा? चालीस लाख। और तीसरे का क्या रहेगा? पहले केओ देख लो, बच्चों ने बता भी दिया सर चालीस लाख है, चालीस लाख। पहले का केओ देख लो, सभी का चालीस लाख चालीस लाख आ गया, किसी को इसमें कोई दिक्कत?
किसी को प्रॉब्लम है इस चालीस लाख को मैंने निकाला है। अब क्या यहाँ पे ई, ई निकाल सकते हो आप? अब के ई निकालना है आपको। इसने बोला भैया के ई निकालो। के ई का फॉर्मूला याद नहीं होगा आपको, अभी अभी तो लिखा ही है। के ई इज इक्वल टू क्या होता है हमारा, E A T divided by E, ठीक है, डिवाइडेड बाय। अब देखो आप ई तो, ई तो निकाल सकते हो, ई का मतलब इक्विटी है। ई कैसे निकालोगे, जब वी में से आप डिबेंचर माइनस कर दोगे, पूरे वैल्यू में से जब डिबेंचर माइनस करोगे तो क्या बचेगा आपके पास, इक्विटी। तो वैल्यू चालीस लाख है, डिबेंचर चार है, तो इक्विटी कितने बचे बताओ, इक्विटी कितने बचे? इसमें बच जाएगा छत्तीस लाख, और इसमें भी क्या बचेगा, नहीं इसमें तो अलग बचेगा ना, इसमें चालीस में से सात माइनस करोगे तो कितने, तैंतीस, और इसमें चालीस में से दस, ठीक है, ई मैं लिख देता हूं यहां पे वी माइनस में डी, ठीक है, यही बनेगा ना। अब के ई का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, सामने लिखा है K E is equal to E A T divided by, बताओ क्या लिखा हुआ है सामने, बताओ देख के, E A T divided by E, और ई निकाल लिया हमने। पहले का कैसे निकलेगा, छत्तीस lakh divided by, sorry E A T लिखना है ना, ई ए टी क्या है हमारा तीन अड़सठ, थ्री सिक्सटी एट डिवाइडेड बाय आपका ई, ई कितना है हमारा पहले का छत्तीस लाख, इसको सॉल्व करो थ्री सिक्सटी एट, हाँ डिवाइडेड बाय छत्तीस लाख, और इंटू टेन भी कर दो तो टेन पॉइंट टू टू। चलो दूसरे का निकाल के बताओ, कौन बच्चा दूसरे का, वॉइस नहीं आ रही, एक बार चेक करके बताइए। एक स्टूडेंट कह रहा है सर वॉइस नहीं आ रही, कनक का कहना है, चेक कर लीजिए एक बार, मेरे पास तो शो हो रहा है वॉइस का। अभी मैं एक बार और क्लियर करूंगा, पहले वॉइस का कंफर्म कर दो। क्लियर है, क्लियर क्लियर। दूसरे का बताओ के ओ कैसे आएगा, के ई, दूसरे का के ई बताओ कितना आया दूसरे का के ई, कौन बताएगा? चलो देखते हैं लाइव में कौन बता रहा है। दूसरे का के ई दिया ने बता दिया ten point two two, ten point four two, ten point four two. तीसरे का ten point four two four two, तीसरे का।
टेन पॉइंट बता रहे हो पक्का ना? Six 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 seven six six चलेगा। बत्तीस क्या बताया दिया ने? बत्तीस तो है नहीं, टेन पॉइंट सिक्स सिक्स है। कैसे? तीन लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय तीस लाख, टेन पॉइंट सिक्स सिक्स है। ठीक है, समझ में आया? अब बताओ, मैंने अभी आपके सामने तीन सवाल किए, ठीक है, और तीनों सवाल में एक अप्रोच लास्ट में चिपका रहा था कि इस अप्रोच के हेल्प से करो। क्या हमने सवाल करते समय पे, अभी तो हमने अप्रोच सीखा ही नहीं है, लेकिन हम क्वेश्चन कर पा रहे हैं। तो मेरा कहना यही था, जितने भी क्वेश्चंस होंगे ना आपके बुक के सारे हो जाएंगे, अप्रोच कभी बीच में मैं थ्योरी के प्रोस्पेक्टिव से डिस्कस कर लूंगा। ई नहीं आया समझ में, ई अब देखिए बच्चे बोल रहे हैं सर ई समझ में नहीं आया, ई समझ में नहीं आया तो यहां पे कर देते हैं ई। अरे जिनको ई समझ में नहीं आया उनके लिए मैं अलग से कर देता हूं ई। सर ई का फॉर्मूला मैं लिख रहा हूं, ई का फॉर्मूला क्या होता है? E is equal to, sorry पहले के ई लिख देता हूं ना, के ई सिखाया है। K E is equal to E A T divided by आपका ई, ये फॉर्मूला होता है। अब आपको ई चाहिए, आपको के ई नहीं पता, आपको क्या चाहिए यहाँ पे? अब ये फॉर्मूला के ई का है और ई निकालने का एक और फॉर्मूला बन सकता है सर, we में से अगर आप डी को माइनस कर दो तो क्या बन जाएगा ई। अब और भी डिटेल में कर देते हैं इसको, आपको ये तो पता ही होगा सर क्या V is equal to E plus में डी होता है। अगर आपको V इधर ले जाएं और E को इधर ले आए तो बात बन जाएगा, यानी E is equal to आपका V माइनस में D बन सकता है। तो यहां से इक्विटी निकाल लिया हमने। देखिए इक्विटी कैसे निकाला, पहले वाले केस का इक्विटी दिखाइए। आपका V क्या है, ये रहा आपका V, ये V है और V आपका चालीस और डेट देखिए क्या है, D ये रहा। चालीस में से चार लाख में माइनस किया तो देखिए ये निकल गया E। तो इसी तरीके से चालीस में से सात लाख माइनस किया तो ये, चालीस में से दस लाख माइनस किया तो ये। अब आपके पास इक्विटी की वैल्यू अवेलेबल है, आपके पास प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, यानी अर्निंग आफ्टर टैक्स भी है और इक्विटी भी है, तो आराम से के ई निकाल सकते हो। तो यही फॉर्मूला अप्लाई करके मैंने के ई निकाल लिया। सर we कैसे निकाला आपने? वी का फॉर्मूला क्या होता है, E B I T divided by V, K O का फॉर्मूला होता है। के ओ हमें क्वेश्चन में गिवन था, रिस्क क्लास का मतलब होता है के ओ, कॉस्ट ऑफ कैपिटल का मतलब होता है के ओ, के ओ गिवन था और के ओ की हेल्प से हमने वी को निकाल लिया यहाँ पे।
यस, केओ से ही हमने वी बनाया है। बच्चे कह रहे हैं सर थर्ड का ई तीस लाख होगा। देखो थर्ड का ई तीस लाख ही लिखा है, इसी के सामने है। मैं इसको ना आ, लाइन में डिवाइड कर दूं क्या, कंफ्यूजन ना हो इसलिए लाइन में डिवाइड कर देते हैं। ये लो यहाँ, ये इसका है, ओहो एक बार ऐसे समझ लो, मैंने लाइन में डिवाइड कर तो दिया, आप समझ में आएगा कि नहीं आएगा। देखिए चालीस लाख तो इंटरेस्ट है, वो माइनस क्यों किया? चालीस लाख इंटरेस्ट कहाँ है? चालीस लाख कहाँ से इंटरेस्ट दिखा? चालीस लाख वी है और ये चार लाख डिबेंचर है, इंटरेस्ट नहीं है। चार लाख ट्वेंटी परसेंट है, इंटरेस्ट तो इसके ऊपर आठ परसेंट निकाला गया है, इसके ऊपर आठ परसेंट निकाला गया है। बताइए कितने बच्चों का डाउट है इस क्वेश्चन में? है किसी का डाउट? बाकी इसको बिल्कुल थ्योरी भी आएंगी आपकी, आप एक बार इसको नोटिंग करिए ऑफलाइन वाले बच्चे, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। और आपने देखा फॉर्मूले अगर याद है तो फटाफट कर पाओगे, और फॉर्मूले याद नहीं है पहले आप वी का, सबसे पहले ही वी का फॉर्मूला लिखा है, ये लिखते जाइए, मैं बताता जाऊंगा। और जिनके डाउट है उनके मैं डाउट सॉर्ट आउट करते जाता हूँ, आप डाउट बता दीजिएगा। तो सर पिछली क्लास में एक बहुत ही simple chapter value of firm start किया। इसके अंदर value of firm का मतलब क्या था कि इक्विटी और डिबेंचर और प्रेफरेंस तीनों को ऐड कर दो, that's called value of firm. इधर ध्यान दीजिएगा सभी बच्चे। और साथ के साथ इसमें कुछ हमने एग्जाम्पल भी लिए थे। इसके बाद देखा इसमें ना कुछ अप्रोचेज है, मैंने कहा प्रैक्टिकल क्वेश्चन करना ना तो अप्रोचेज को बिल्कुल ध्यान में मत रखना। जो चीजें बताएं अभी और भी एक क्लास में एक अप्रोच का खत्म किया आपको पता नहीं लगा होगा, आज दूसरा अप्रोच भी तीसरा अप्रोच भी करवा दूंगा, बोलोगे सर इसमें तो अप्रोच का समझ नहीं आया लेकिन आंसर आ गया। अप्रोच सिर्फ थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से है। आगे देखा जाए तो कुछ एब्रीविएशन यूज किए थे और कुछ फॉर्मूला, ये आपके सामने सभी ने नोट कर लिया। और जितने बच्चों की फर्स्ट क्लास है मैं उन सभी बच्चों को बोलूंगा, और वीडियो डाल दिया है कि how to start class, पहले आप लीवरेज देखें और फटाफट खत्म करें। जितने ये चैप्टर खत्म होगा तो नेक्स्ट यूनिट के अंदर आप आ जाएंगे और अच्छे से समझ में आएगा आपको, ठीक है ना। और मैंने बताया था पहले क्या क्या स्टार्ट करना नहीं करना एंड ऑल, सारी चीजें बता दी थी आपको मैंने।
कुछ क्वेश्चंस किए थे, 8.2 कर लिया हमने, 8.3 कर लिया, 8.4 अभी करेंगे, इसके लिए थोड़ा अलग से करेंगे। चलिए हम 8.5 कर लेते हैं, 8.5 कर लेते हैं पहले। आ, सर सेकंड पार्ट में मार्केट वैल्यू, मैं टेस्ट का डिस्कशन लास्ट में करूंगा, अभी टेस्ट के बारे में कुछ नहीं बोलना चाहता मैं। क्लास को स्टार्ट करते हैं फिर हम टेस्ट पे आएंगे, ठीक है ना? नहीं तो फिर उसको जस्टिफाई करने में, टेस्ट को समझने समझाने में आज का वक्त निकल जाएगा। मैं लास्ट में टाइम दूंगा ना, मैं ही अवेलेबल हूँ। बहुत सिंपल सा चैप्टर, क्या कहता है क्वेश्चन में, ध्यान दीजिएगा। ABC limited with EBIT, sir EBIT कितने हैं? 3 lakh, is evaluating a number of possible capital structure. भैया एक मैनेजर होगा, उसने बोला कि ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो, मतलब बहुत सारे ऑप्शन दिए। Which capital structure do you recommended and why, कौन सा कैपिटल स्ट्रक्चर दोगे और वाई। जहां पे हमारा शेयर होल्डर का फायदा होगा वही, के ही ज्यादा हो जाए, और सारी चीजें अभी देख लेंगे। पहले कैपिटल स्ट्रक्चर, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, हर किसी का डेट दे रखा है, मजे की बात, और डेट का परसेंटेज दे रखा है और के ई दे रखा है। तो आपका वही कैपिटल स्ट्रक्चर सबसे बढ़िया है जिसका वी यानी value of firm क्या हो, सबसे ज्यादा हो। जिस ऑर्गेनाइजेशन जितनी बड़ी हो जाएगी अगर हम कैलकुलेशन करें तो वो उतना बढ़िया है, तो जिसका ज्यादा value of firm वो उतना बढ़िया, बड़ी सिंपल सी बात है। तो चलिए हम इसमें देखते हैं कि कैपिटल स्ट्रक्चर में कौन-कौन सा पार्ट आएगा। कितने पार्ट दे रखे हैं, पांच, पांचों कर देते हैं, पांच कॉलम बना लेते हैं फटाफट। अब देखिए इस क्वेश्चन में तो कोई अप्रोच ही नहीं है। चलिए देखिए पांच कॉलम बना लिया गया आपके लिए, पांचों एक बार में खत्म। One two three four five. पहला कैपिटल स्ट्रक्चर डेट है, ईबीआईटी 3 लाख है, तो हर किसी में ईबीआईटी जो रहेगा 3 लाख ही रहेगा। ईबीआईटी 3 लाख, 3 लाख, अब सबसे पहला काम क्या होता है सर? इंटरेस्ट माइनस करना। चलो इंटरेस्ट माइनस कर देते हैं। इंटरेस्ट पहले वाले डेट में ध्यान देना, तीन लाख का कर्जा है और उसके ऊपर कितना ब्याज? टेन परसेंट। तो पहले वाले का क्या आएगा सर? दूसरे वाले का हर किसी बच्चे को पता होना चाहिए, हर एक स्टूडेंट को पता होना चाहिए कि इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट किया जा रहा है। और इसका क्या आएगा? फिफ्टी फाइव। और इसका, और इसका देख लेना, मैंने डायरेक्ट लिखा है, आप भी चेक करिएगा एक बार, कहीं क्या पता मेरे से कैलकुलेशन में मिस्टेक हो जाए। चलिए ये क्या आ गया, ई बी टी है ना, टू सेवेंटी, टू फोर्टी या sixty, two forty five, two twenty eight, two sixteen. मजे की बात, सवाल में टैक्स है ही नहीं, टैक्स नहीं है, तो ई ए टी, ई बी टी को ही मैं क्या बोल सकता हूँ, ई ए टी भी बोल सकता हूँ। नाइनटी एट है, इसलिए मैंने कहा चेक कर लेना, पक्का नाइनटी एट। हाँ, बच्चों का भी आ गया नाइनटी एट है, ठीक है। एक लाख, दो लाख है ना, ठीक है। अब यही ई ए टी बन जाएगा जो ई बी टी है, यही ई ए टी होगा क्योंकि टैक्स है ही नहीं। चलो माइनस कर देते हैं, लेस कर दो टैक्स, ठीक है ना, यही आ जाना है। आपकी तसल्ली के लिए और फॉर्मेट के लिए किया है। ये आ गया ई ए टी लो। अब इक्विटी का फॉर्मूला क्या होता है sir? E is equal to E A T divided by K E, है कि नहीं? यानी E is equal to E A T सॉरी, तो मैं फॉर्मूला उधर लिख दिया है, इधर लिखने की जरूरत नहीं है, मैं सीधा यहाँ ई निकाल लेता हूँ, लिख देता हूँ। चलो E A T divided by K E, K E सभी पॉइंट पे गिवन है, हर एक केस का ना के ई गिवन है। ईबीआईटी है सर, ईबीआईटी है, मैंने ईबीआईटी तो लिखा है, यहाँ पे ईबीआईटी है, नहीं नहीं नहीं, वो वी में है, यहाँ पे ईएटी होता है। ठीक है, आप फॉर्मूला चेक करिएगा। कहाँ गया मेरा कैलकुलेटर, ये रहा। तो अब मैं निकालूं अगर 270 डिवाइडेड बाय पहले का 12% है तो 0.12, तो ये आ गया पच्चीस लाख बाईस लाख पचास हजार। दूसरे का दो साठ डिवाइडेड बाय कितने परसेंट भाई, 12.5, 0.125, बीस लाख अस्सी हजार। आप भी चेक करते जाइए, यही आ रहा है ना। एक का चलो मैं करके दिखा देता हूँ। ई ए टी क्या था, 270, 12% को 0.12 कह सकते हैं। दो पैंतालीस, वन एट, वन फोर, पंद्रह बीस, वन वन, ये फाइव भी है क्या यहाँ? ठीक है। अब मेरे से पूछो सर कौन सा बढ़िया, तो मैं कहूँगा वही बढ़िया जिसका वैल्यू क्या हो ज्यादा। तो सबसे ज्यादा वैल्यू कैसे निकालेंगे, अभी तो ई पता चला है, इसके अंदर और क्या ऐड ऑन कर दो, डी, डी मतलब डिबेंचर, और ई प्लस डी कर देंगे तो क्या पता चलेगा, वी। तो डिबेंचर तो हर किसी का गिवन है, तीन लाख, तीन चार पांच छह सात, तीन चार यहां पांच आएगा, तो ये कितने आ गए, तीन पच्चीस लाख।
थोड़ा वी को नीचे ले जाते हैं भाई साहब। इसका कितना आएगा? चौबीस लाख। अभी तो नंबर वन वाला आगे है। अठारह पांच तेईस लाख, ये भी पीछे हो गया। पंद्रह छह इक्कीस लाख, ये भी पीछे। अरे ये तो सबसे बेकार निकला। तो भैया सबसे बढ़िया किसको बोलोगे आप? प्लान नंबर वन को बोलेंगे, सबसे बेस्ट प्लान नंबर वन। अब आप ना यहाँ पे केओ भी निकाल सकते हो, तो मैं केओ भी निकाल देता हूं। सर केओ क्या होता है? Overall cost of capital. KO is equal to E B I T one minus T divided by V, है कि नहीं? अब यहां वन माइनस टी होगा ही नहीं, पूछो क्यों? टैक्स ही नहीं है सर। तो आप फटाफट से देखो, इसको डिवाइड किससे कर दो? सिर्फ वी से। किसको? इसको वी से डिवाइड करके केओ निकाल लो, यानी तीन लाख डिवाइडेड बाय पहले का आ गया ग्यारह पॉइंट छिहत्तर, eleven point seven six, three lakh twelve point zero nine six, three lakh तेईस चौदह आठ सौ पंद्रह, twelve point nine five, fourteen point one five, sixteen point. अब देखो कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या होता है, कंपनी के ऊपर कितना प्रतिशत बर्डन पड़ा, कितने परसेंट इक्विटी डिबेंचर प्रेफरेंस को बोझ पड़ रहा है, देना ही देना है कितने परसेंट। तो भैया जितना ज्यादा परसेंटेज आएगा देने का वो तो खराब है ना कंपनी के लिए। तो आप परसेंटेज के बेस पे देखेंगे, जिसका सबसे कम परसेंटेज वो बढ़िया और जिसका सबसे ज्यादा परसेंटेज वो बेकार। इससे दोनों ही वेरीफाई हो गया कि कब क्या ले रहे हैं। तो ये था क्वेश्चन नंबर 8.5 और ये पूरा इसका सॉल्यूशन इस तरीके से था। किसी बच्चे को कोई डाउट बता दीजिए, जितने बच्चे लाइव में हैं किसी को कोई भी एक प्रतिशत डाउट है तो बताइए, नहीं तो हम अगले सवाल पे चलेंगे। अब क्लियर है पूरा?
सर स्टेटमेंट में ईबीआईटी की जगह ईबीआईटी आएगा, ईबीटी के जगह पे ईबीआईटी आएगा। मैंने कहाँ लिख दिया ईबीटी? ये तो ठीक है ईबीटी और ये भी ठीक है ईबीआईटी, गलती तो है नहीं, वहाँ भी ईबीआईटी दे रखा है। नेक्स्ट अगेन हम देखते हैं कि हमारा अप्रोचेस था, अप्रोच को तो मैंने बोला थ्योरी सबसे एंड में देखेंगे, लेकिन हमें ना आज एमएम अप्रोच के क्वेश्चंस करने हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में मैं मान के चलता हूं यही आएगा। एमएम का पता है क्या कहना था? नॉर्मली अभी तक आपने देखा कि आप वैल्यू निकाल रहे हो फर्म की, नॉर्मली अभी तक हमने देखा कि आप फर्म की ना हर बार हर केस के अंदर फर्म की ना एक वैल्यू निकाल रहे हो। और ये वैल्यू क्यों निकाला जा रहा है? जैसे मान लेते हैं दो फर्म है, एक मान लेते हैं ए लिमिटेड है, एक है आपका बी लिमिटेड। अगर मैं इसके वैल्यू की बात करूँ पाँच लाख और इसके वैल्यू की बात करूँ मैं छह लाख, तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि कौन सी कंपनी बेटर है, तो आपका जवाब होगा सर बी लिमिटेड बेटर है क्योंकि इसका वैल्यूएशन ज्यादा है। अब मैं आपसे पूछूँ कि आप इन्वेस्टमेंट किस कंपनी में करना पसंद करोगे, तो आपने कहा सर बी लिमिटेड अगर बेटर है तो हम बी लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट करना पसंद करेंगे। तो इसी बात पे मोदी गिलानी एमएम अप्रोच था, उन्होंने थ्योरी क्या दिया कि भाई आप अगर इसमें इन्वेस्टमेंट करोगे, सपोज करो इस कंपनी के आप जब दस परसेंट हिस्सा खरीदोगे तो आपकी इनकम तो ज्यादा होगी क्योंकि आप इस कंपनी को अच्छा बता रहे हो, लेकिन इस कंपनी में दस परसेंट हिस्सेदारी खरीदने में आपके साठ हजार लगेंगे और इस कंपनी में हिस्सेदारी खरीदने में कितने लगने वाले हैं, तो आप इन्वेस्टमेंट ज्यादा कर रहे हो तो ऐसे सिचुएशन में आपको बेनिफिट भी ज्यादा मिलेगा। उन्होंने कहा कि इन्वेस्टर ये सिर्फ आपका अपना थॉट है कि हम इसमें लगाएँगे इसमें लगाएँगे, आप किसी भी कंपनी में अपने इन्वेस्टमेंट को करो, आपका रिजल्ट एट लास्ट सेम ही रहता है। लेकिन कुछ मेरी कंडीशन है, उस कंडीशन के ऊपर बात है, हम ये मान के चलेंगे कि जितने भी इन्वेस्टर है उसको कैपिटल की बहुत अच्छी समझ है और बहुत अच्छी नॉलेज है। कैपिटल मार्केट का मतलब शेयर मार्केट का एकदम डिटेल में जानने वाला मास्टर जिसे बोले वो है, पूरी नॉलेज है। ये पहला अजम्पशन। दूसरा, हम ये मानेंगे कि टैक्स दुनिया में होता ही नहीं है। बाद में एमएम ने इसको रेक्टिफाई किया, बोला भैया टैक्स वाले पार्ट को छोड़ देते हैं। तीसरा, शेयर्स को फ्रैक्शन में भी दिया जा सकता है, पॉइंट में भी, जैसे आपने डेढ़ शेयर खरीद लिए। चौथा, आप अगर कहीं कम पैसे लगा रहे हो या ज्यादा लगा रहे हो तो उतने अमाउंट का ये अजम्पशन लोगे कि आप कहीं से लोन भी लेके चलोगे। तो कुछ एक उनके अजम्पशन थे, उस बेसिस पे उन्होंने कहा कि आप इस कंपनी में पैसा लगाओ या इस कंपनी में। और ज्यादातर उन्होंने पता है क्या कहा था, मान लो आपके इस कंपनी में पहले से इन्वेस्टमेंट है और आप प्रॉफिट बनाने, या मान लेते हैं आपके इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट पहले से है, इसमें मान लेते हैं कितना इन्वेस्टमेंट है दस, आपने इसका इन्वेस्टमेंट बेच के यहाँ शिफ्टिंग कर लिया। आपने सोचा यार इस कंपनी के मैं पैसे बेच देता हूँ शेयर तो साठ हजार आ जाएंगे, इस कंपनी के खरीद लेता हूं तो कितने आ जाएंगे पचास। यहां पे आपने कितने बचा लिए दस हजार। उनका कहना था आपने दस हजार बचाया, गलत। आपने भले ही दस हजार बचाए लेकिन आपने इनकम भी अपनी कहीं ना कहीं खोया है यहाँ पे। लेकिन बोला लॉन्ग टाइम में आपको बेनिफिट मिल जाएगा। तो जब हम किसी कंपनी में पहले से शेयर्स लेके बैठते हैं और उस शेयर्स को हम क्या करते हैं, बेच के किसी दूसरी कंपनी में चले जाते हैं, इस प्रोसेस को बोला जाता है आर्बिट्रेज प्रोसेस। तो सबसे पहले तो आप समझिए आर्बिट्रेज प्रोसेस क्या होता है। कभी भी कोई भी इन्वेस्टर एक कंपनी से शेयर्स बेच के दूसरे कंपनी में स्विच कर देता है, इसे बोला जाता है आर्बिट्रेज प्रोसेस। और इन्वेस्टर का काम ही ये होता है। आपने आज रिलायंस का शेयर लिया, रिलायंस का शेयर बढ़ गया, आपको लगता है आप रिलायंस का शेयर टूटेगा, रिलायंस का शेयर बेच दोगे, आप टाटा के शेयर में इन्वेस्टमेंट कर दोगे। इन्वेस्टर का काम क्या होता है, जो शेयर उसने खरीदा और उससे उसको प्रॉफिट हुआ उससे बेचो, फिर ऐसा कोई कंपनी ढूंढो जहां पे वो इन्वेस्टमेंट करे। लेकिन एमएम ने बोला कि मेरा जो थ्योरी है ये मान के चलेंगे कंपनी की सारी चीजें, अर्निंग वगैरह सब कुछ सेम होगा, ये हम एक अजम्पशन लेंगे। तो एमएम का क्या करना है, एमएम वाले में क्वेश्चन में क्या होगा, बेसिकली हम एक कंपनी के शेयर्स बेच के दूसरे कंपनी में खरीदेंगे, हमें वहां प्रूफ करना होगा भैया जब दूसरी कंपनी में गए तो हम कितने पैसे बचाए। जैसे अगर मैं यहां से जाके यहां बेचता हूं तो मैं आपसे पूछूं बताओ कितने पैसे बच गए दूसरे कंपनी में, तो आप बोलोगे सीधी बात है पचास साठ हजार रुपए का शेयर बेचा और पचास का खरीद लिया, यानी दस हजार रुपए हमने बचा लिए। तो एक तो उनका ये था कि आप सेविंग बताओ, दूसरा बताओ कि आपका इनकम पे क्या इंपैक्ट पड़ा है, और उनको कंक्लूजन में एक नोट दो। तो सेम देखा जाए तो इनके क्या क्या अजम्पशन थे, हमने लास्ट क्लास में काफी क्वेश्चंस कर लिए थे। और देखा जाए तो ये अजम्पशन मैंने पहले कराया था, वही मैंने डाल दिया, बाकी मैं तीनों अजम्पशन बाद में कराऊँगा। इनका पहला अजम्पशन क्या है, कैपिटल मार्केट क्या रहेगा, परफेक्ट है। परफेक्ट मतलब सबको जानकारी है। शेयर्स आर इन्फिनिटी, शेयर्स अनंत है। इन्वेस्टर आर रैशनल, मतलब बहुत ज्ञानी है investor. There is no corporate tax, कोई कॉर्पोरेट टैक्स होगा ही नहीं, टैक्स नाम की चीज ही नहीं है। The personal leverage and corporate leverage, personal leverage और कॉर्पोरेट लीवरेज का मतलब है कि मान लो आप पचास हजार, दस हजार रुपए बचा रहे हो, तो आप ये मान के चलो कि कहीं से लोन लेते तो कितना ब्याज चलता है। एक ना अजम्पशन मानने वाली बात है सारी बातें। जब मैं प्रैक्टिकल करूँगा ना तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। थ्योरी की हम बाद में बात करते हैं, पहले हम प्रैक्टिकल देखते हैं। एक क्वेश्चन आपके सामने है, क्या पूछा गया है और कैसे करेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले कुछ एक वर्ड मुझे समझाना था, दैट इज आर्बिट्रेज प्रोसेस। आपको होपफुली समझ में आया होगा कि आर्बिट्रेज प्रोसेस क्या होता है। ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांसेस होता है। इस चैप्टर के दो नाम है, मैं कह देता हूँ value of firm, कई बार कहते हैं थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर, तो कुछ भी बोल देते हैं। आपकी किताब में थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर के नाम से ये चैप्टर गिवन है और यूनिट में भी बोला हुआ है, कई बार value of firm भी बोल देते हैं, ठीक है। कहता है the following information data regarding two company X और Y belonging same risk class. तो पहला उनका अजम्पशन था सेम रिस्क क्लास, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं, <clears throat> कंपनी एक्स और कंपनी वाई दो कंपनी है। कहता है नंबर ऑफ शेयर्स, इस कंपनी के नंबर ऑफ शेयर्स अलग-अलग है, इस कंपनी का मार्केट प्राइस अलग-अलग है, इस कंपनी में डिबेंचर है, इसमें नहीं है। तो ये बन गया हमारा कौन सा, ये बन गया लीवर्ड और ये बन गया अनलीवर्ड, ठीक है। ये बन गया लीवर्ड और दूसरा बन गया हमारा अनलीवर्ड। अभी जिन बच्चों का डाउट का है ना कि आपने चैट पे भेजा था, अभी वो चेक करा लेते हैं। नंबर आपको हर किसी बच्चे को पूछना, चलो मैं पहले कॉन्सेप्ट करा लूं फिर बात करेंगे, ठीक है। अब आगे कहता है कि प्रॉफिट बिफोर इंटरेस्ट, देखो ईबीआईटी, उसने कहा था इस चीज को ध्यान रखना है, ईबीआईटी, ईबीआईटी जो है इसका भी 18,000, इसका भी 18,000, दोनों का 18,000 है। क्वेश्चन पहले समझ लो, दोनों क्वेश्चंस का आपको कैपिटल स्ट्रक्चर दे दिया, एक जगह पे लोन है, एक जगह पे नहीं है। क्वेश्चन में क्या कहता है, all profit after debenture interest are distributed dividend, जितने भी प्रॉफिट बचेगा वो सारा डिविडेंड में जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन में ना टैक्स रेट होगा ही नहीं, क्योंकि एमएम ने बोला था भैया टैक्स होता ही नहीं है कभी भी, तो जनरली नहीं होगा।
Explain how under Modigliani Miller approach, यानी ये लाइन आपको देखना जरूरी है। जो ये कॉन्सेप्ट करेंगे जब तक ये अप्रोच ना बोला जाए तब तक नहीं फॉलो कर सकते। An investor holding 10% share in company X, एक व्यक्ति जिसके पास यहां पे 10% शेयर है पहले से, will be better off in switching his holding to company Y. ये क्या करना चाहता है, इस कंपनी को शेयर्स को इधर स्विच करना चाहता है, यानी यहां से ये बेच देगा शेयर और उधर जाएगा। अब शेयर का मतलब क्या होता है, सिर्फ इक्विटी शेयर नहीं, पूरी होल्डिंग पैटर्न, वैल्यू, फर्म के वैल्यू को बेचेगा ये, ठीक है ना। तो हम सबसे पहले एक बार फर्म का वैल्यू निकाल लेते हैं क्या है। सिंपली जैसे पहले करते थे वही पैटर्न फॉलो करेंगे, फिर हम यहाँ पे सेविंग वगैरह निकाल लेंगे। दोनों कंपनी का देख लेते हैं, बड़ा छोटा सा कॉन्सेप्ट रहता है, छोटा सा क्वेश्चन रहने वाला है और ये आता जरूर है एग्जाम में, ऑप्शन में मिले चाहे कैसे मिले, पूछा जाता है एग्जाम में, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा आपको हर बार बता भी रहा हूं। एक है हमारा एल लिमिटेड, अच्छा एल नहीं है, एक क्या है हमारा एक्स लिमिटेड और एक क्या है वाई लिमिटेड। सबसे पहले ईबीआईटी ले लीजिए आप, ईबीआईटी सर ईबीआईटी कितना है दोनों का, अब इसमें से माइनस इंटरेस्ट करिए सर, इसके अंदर इंटरेस्ट होगा, देखिए लोन दे रखा है छह परसेंट साठ हजार, तो कितने होंगे, ये आ जाएगा कितने, चौदह हजार। ये आ गया ईबीटी, बोला गया टैक्स का कोई पंगा ही नहीं है, ये सारा प्रेफरेंस इक्विटी शेयर होल्डर में बट जाएगा, टैक्स का कोई है ही नहीं रोल। अब हमें क्या निकालना है, वी निकालने के लिए पहले ई निकाल लीजिए, फिर आप डी निकाल लीजिए, फिर वी निकाल लीजिए, ठीक है। ई निकालने के लिए क्या होता है, आपको के ई क्वेश्चन में दे रखा है क्या, अब क्वेश्चन में के ई नहीं दे रखा, लेकिन एक इक्विटी शेयर का रेट दे रखा है, मार्केट वैल्यू। हमने बोला था मार्केट प्राइस लेंगे, तो इक्विटी क्या होगा, मैं एक का निकाल के दिखा देता हूं, जैसे कि नब्बे हजार इंटू में वन पॉइंट टू, कितने आ गए, एक लाख आठ हजार, एक लाख आठ हजार। दूसरे का इक्विटी कौन बताएगा, डेढ़ लाख। दूसरे का क्या होगा, अब डिबेंचर ले लीजिए, डिबेंचर कितना है, साठ हजार। तो अगर मैं वी आपसे पूछूं तो इसका वी आएगा एक लाख अड़सठ हजार और इसका वी कितना आएगा, एक लाख पचास हजार। आप पहले सिंपल देखिए, यहां तक मैंने आपको कुछ भी नहीं सिखाया है, यहां तक सारी की सारी पुरानी बातें चल रही है जो आपकी आपको पहले से पता था, कोई भी आपका एमएम अप्रोच का कॉन्सेप्ट नहीं बताया मैंने अभी तक। तो पहले ये वाली देखिए, इसमें किसी बच्चे को डाउट है क्या, इसमें किसी स्टूडेंट को डाउट है? यहां तक सभी को क्लियर है? फटाफट बता दीजिए ताकि मैं आगे बढ़ जाऊं और जो कॉन्सेप्ट सीखना है वो हम करें आगे।
यहां तक किसी स्टूडेंट को डाउट? कमेंट में बताइए फटाफट। यस क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। नो सर कोई डाउट नहीं। चलिए ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं सर डाउट नहीं है, यहां तक क्लियर है। चलिए ठीक है। अब आगे क्वेश्चन पता है क्या कहता है, आप ध्यान से सुनिएगा और ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन क्या कहता है, मेरे पास इस कंपनी के दस परसेंट होल्डिंग है और मैं यहां से बेच के यहां शिफ्ट हो जाऊंगा। तो सबसे पहले आपके पास दस परसेंट होल्डिंग का मतलब एक लाख अड़सठ हजार रुपए का सामान बेचेंगे। हमेशा जब भी बेचा जाएगा वो वी बेचा जाएगा आपका, यानी value of firm. अब एक लाख अड़सठ हजार बेचेंगे, या फिर मैं ये भी कह सकता हूं दस परसेंट इसका बेचूंगा और दस परसेंट इसका बेचूंगा, ये भी मैं कह सकता हूं, ठीक है। अगर मैं टोटल बात करूं, अगर मैं सेल करूं एक्स लिमिटेड से, तो एक्स लिमिटेड से जो सोल्ड करूंगा मैं, सोल्ड करूंगा क्या सर, ई को सोल्ड कर दूंगा मैं, इक्विटी को सोल्ड करूंगा। कितना इक्विटी सोल्ड होगा, दस परसेंट यानी दस हजार आठ सौ। और सर क्या है सोल्ड करूंगा मैं डिबेंचर, कितने परसेंट डिबेंचर सोल्ड करूंगा सर, कितने परसेंट था, छह परसेंट, छह परसेंट दैट इज छह हजार। टोटल मैं देखो सोलह हजार आठ सौ रुपए मेरे पास फंड का अरेंजमेंट हो गया है। यही तो करता सोलह हजार आठ सौ, यहां से दस परसेंट निकाल लो, या क्योंकि इन दोनों का जोड़ ही तो दस निकला है, मैंने अलग अलग करा। पहले यहां तक देखिए कि मैंने टोटल दस परसेंट हिस्सा निकाल लिया, जिसमें इक्विटी दस हजार आठ सौ है भाई साहब, और डिबेंचर जो है वो छह हजार रुपए है, और टोटल मेरे पास फंड का इंतजाम हो चुका है। कितना हो चुका है, एक सोलह हजार आठ सौ रुपए मेरे पास पैसे आ चुके हैं। और इस पैसे को मैं कहां खरीदने वाला हूं, वाई लिमिटेड में सारा पैसा मैं इन्वेस्ट करने वाला हूं, या फिर मैं दस परसेंट हिस्सा ही वाई लिमिटेड में खरीदूंगा। पहले यहां तक देखिए, ये पैटर्न समझ में आया तो मैं अब वाई लिमिटेड में खरीदूंगा जाके। पहले देखिए यहां तक समझ में आया, क्लियर है? चलिए रिपीट कर दें एक बार। चलिए मैं एक बार रिपीट कह रहे हैं तो मैं एक बार फिर इसको इरेज कर देता हूं। मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा, सवाल ने कहा, सवाल ने कहा कि explain how the MM approach holding ten percent X limited, X limited के अंदर मैं टेन परसेंट प्रेजेंट में है मेरे पास, और ये टेन परसेंट मैं बेच करके वाई में चले जाऊंगा। कहां बोलता है X will be better off in switching his holding to Y limited, यानी एक्स लिमिटेड क्या करना चाहता है, स्विचिंग ऑफ का मतलब बेच देना, या आर्बिट्रेज का मतलब भी बेच देना। बेच करके कहां होल्डिंग शिफ्ट करना चाहता है, switching his holding to कंपनी वाई, यानी मैं यहां पे बेचना चाह रहा हूं। जब इस कंपनी की होल्डिंग बेचने की बात आएगी तो इक्विटी मत बेचिएगा, दस परसेंट आपके पास दोनों चीजें होल्डिंग होगा, इक्विटी भी और डिबेंचर भी, सारी चीज में आपका दस परसेंट हिस्सेदारी होगा। तो मैं इसको बेचूंगा, तो मैं अगर अपना फंड की बात करूं, मेरे पास कितने पैसे आएंगे, फंड जो अरेंज हो जाएगा किससे, हमारा एक्स लिमिटेड से। तो सबसे पहले मैं इक्विटी इस कंपनी का बेच देता हूं। तो भाई साहब मार्केट वैल्यू की बात करेंगे, आपका बुक वैल्यू नहीं बेचा जाएगा। कहीं कोई बच्चा सोचे सर नब्बे हजार दस परसेंट कर दो, ऐसे नहीं। दस हजार एक लाख आठ हजार का दस परसेंट निकालो तो एक लाख आठ हजार टोटल था, इसका दस परसेंट बेचेंगे, दैट इज हमारे पास इससे बेच के पैसा आएगा दस हजार आठ सौ। और मैं छह परसेंट डिबेंचर भी बेच दूंगा इस कंपनी के, टोटल डिबेंचर थे साठ हजार और मैं इसका दस परसेंट बेच दूंगा, तो यहां से मेरा पैसा निकल के आएगा छह हजार। टोटल फंड जो मेरे पास आ जाएगा सोलह हजार आठ सौ रुपए मेरे पास टोटल फंड आ जाएगा। पहले आप देखिए यहां तक मैं बिल्कुल धीरे धीरे चलूंगा, कोई मुझे जल्दी भागने की जरूरत नहीं है और उसी के हिसाब से चलता रहूंगा मैं, ठीक है। टोटल पैसा जो आ गया वो आ गया, ये रहा हमारा। चलिए बाकी इधर कर लेंगे। किसी बच्चे को कोई दिक्कत, एक बच्चे ने बोला था कि सर रिपीट कर दें, मैंने रिपीट कर दिया है, अब भी देख लीजिए, किसी को डाउट है तो आप बिल्कुल पूछ लीजिए। जितने बच्चे ऑफलाइन बैठे हैं बैठे हैं वो भी बता दीजिए क्या इसके अंदर आपके डाउट्स हैं, या ये वाली बात समझ में आ रही है बिल्कुल सिंपल, ठीक है। जो क्वेश्चन ने कहा सभी बच्चे कह रहे हैं सर क्लियर है। चलिए अब मैं पूछना चाहता हूं, मेरे दो ही सवाल है। पहला सवाल मुझे बताइए, आप अगर इस कंपनी की दस परसेंट खरीदेंगे तो आपको कितने पैसे लगाने होंगे? मेरा पहला सवाल, अगर आप इस कंपनी के कितना खरीदना चाहते हैं, दस परसेंट, तो दस परसेंट वैल्यू का हमेशा खरीदेंगे, तो दस परसेंट अगर इस कंपनी का आप खरीदेंगे तो कितने पैसे इन्वेस्ट करेंगे? पंद्रह हजार करेंगे। और आपके पास पैसे हैं कितने? सोलह हजार आठ सौ। तो क्या आप यहां पे सेविंग कर पा रहे हो? सेविंग हो रही है आपकी, कितने पैसे सेविंग हो गए चेक करते हैं। तो एक बच्चों वाला सवाल है ये तो, बस मैं बार बार बोल रहा हूं तो ऐसा मत समझना मुश्किल कोई सवाल है। देखो सबसे पहले हम इन्वेस्टमेंट करेंगे इन वाई लिमिटेड। पहले हमारे पास फंड कितना अवेलेबल है सर? फंड अवेलेबल है हमारे पास सोलह हजार आठ सौ। इन्वेस्ट कर देंगे हम, investment in Y limited sir ten percent. अब वाई लिमिटेड का टेन परसेंट सब कुछ खरीदो, इक्विटी भी खरीदो, डिबेंचर भी खरीदो, सब कुछ खरीदो। अब वाई लिमिटेड में चलो इक्विटी खरीदते हैं, तो वाई लिमिटेड में अगर मैं इक्विटी को खरीदूंगा तो सिर्फ इक्विटी है इसमें मेरे ख्याल से, तो आपको देख पा रहे होगे इसमें डिबेंचर तो है ही नहीं, तो सिर्फ मैंने ये खरीदा पंद्रह हजार का। तो इस हिसाब से देखा जाए तो मैंने पैसे बचा लिए अपनी समझदारी से, यहां से बेच के इसमें चला गया और पैसे बच गए कितने, कितने बच गए भाई साहब? अठारह सौ रुपए मैंने क्या कर लिया, सेविंग कर लिया।
अठारह सौ रुपए आपने क्या कर लिया, सेविंग कर लिया। अब आपको यह भी प्रूफ करना है अठारह सौ सेविंग करने के बाद आपके इनकम पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? सर इनकम की बात समझ में नहीं आए। हाँ भाई, अगर आप किसी कंपनी के शेयर्स में और डिबेंचर में पैसे लगाओगे तो शेयर्स के क्या मिलेंगे आपको, डिविडेंड मिलेगा, और डिबेंचर के क्या मिलेंगे आपको, ब्याज मिलेगा। यही तो होती है कहानी। शेयर्स के बदले क्या मिल जाएगा आपको, डिविडेंड, और डिबेंचर के बदले क्या मिलेगा, ब्याज। तो आपको सालाना टोटल इनकम कितना होता था और शिफ्टिंग होने के बाद कितना हो रहा है, यह भी आपको प्रूव करके दिखाना होगा। पहले तो हमने आपको निकालना क्या सिखाया कि भैया जब हम स्विचिंग कर रहे हैं तो हमारा सेविंग हो रहा है। यहाँ पे सेविंग तक के कॉन्सेप्ट को ध्यान दीजिए। अगर सेविंग तक समझ में आ गया तो मैं अब इनकम की बात करूंगा। दो ही बात बताना है, सेविंग और इनकम, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं बताना। सेविंग तक क्लियर है आपको, कितने हमने पैसे बचा लिए हैं? जल्दी जल्दी कमेंट में जवाब देते जाइए ताकि मैं आगे बढ़ूं। मैं ऐसा नहीं चाहता कि एकदम से आगे बढ़ जाऊं और आपको प्रॉब्लम हो जाए। क्लियर है? चलिए सर अगले पॉइंट पे आते हैं। अब हम इनकम की बात कर लेते हैं, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा साइड कर देता हूं या इस स्लाइड को थोड़ा छोटा करके लाइट थोड़ा ऊपर ले जाते हैं। ये था सेविंग, और ये क्वेश्चन पूरे बीस नंबर का और पंद्रह नंबर का पूछा जाएगा ये क्वेश्चन यहां, ठीक है। चलो अब इनकम की बात कर लेते हैं। मैं इनकम के लिए मैं कोई टेबल कोई फॉर्मेट नहीं बता रहा, अभी सिर्फ कॉन्सेप्ट पे मेरा फोकस्ड है, ठीक है। सिर्फ हम कॉन्सेप्ट पे बात कर रहे हैं। चलिए आ जाइए, अब मैं बात कर लेता हूं। मैं अपनी कमाई जानना चाहता हूं कि एक्स लिमिटेड में कितना था और मैं कमाई जानना चाहता हूं कि वाई लिमिटेड में कितना हो रहा है। एक्स लिमिटेड में जब था तो मुझे इक्विटी में से पैसे मिला करते थे, एक्स लिमिटेड में जब था तो मुझे डिबेंचर से ब्याज मिला करता था। अब एक्स लिमिटेड में जब था तो इक्विटी पे कितना मिला करता था वो चेक कर लेते हैं। यानी ये सारा का सारा पैसा जो है वो किसमें बटा करता था, इक्विटी शेयर होल्डर में। समझिए ये क्या है, हमारा प्रॉफिट है, सब कुछ माइनस कर दिया है, तो ये पैसे पे हकदार कौन है, इक्विटी शेयर होल्डर। अगर ये शेयर इक्विटी शेयर होल्डर है तो मैं पहले की बात करूं कमाई की इक्विटी में, तो मेरे चौदह हजार चार सौ रुपए कमाई हुआ करते थे और इसको नब्बे हजार लोग बांट लिया करते थे और मेरे पास सिर्फ और सिर्फ नौ हजार शेयर थे, तो मेरी कमाई बताओ कितनी हुआ करती थी इक्विटी से, मेरी कमाई।
यानी 1440, यानी मेरी कमाई कितना हुआ करता था इक्विटी से? सर मेरी कमाई या आपकी कमाई इक्विटी से जो थी वो कितने की थी? 1440। दूसरा सिंपल तरीका देखो, आपने 10% ही तो होल्डिंग लिया तो आपकी कमाई कितनी होगी? 10% ही होगी, तो सीधा निकाल सकते थे 1440 का 14,400 का 10% भी आप ले सकते थे इक्विटी से। समझ में आ रही है बात आपको? अब आगे बात करते हैं सर, डिबेंचर से भी हमारी कमाई होती थी, तो डिबेंचर से 10% यानी आपका टोटल ब्याज कितना, आपने पैसे कितने लगा रखे थे, आपके पास 6000 ही तो थे, 6000 के ऊपर आपका ब्याज कितना बनता था? 360 रुपए। तो आपका ब्याज कितना बना करता था यहाँ पे? 360 रुपए। यानी पहले की जो कमाई थी ये टोटल कमाई आपकी हुआ करती थी। समझिए बात को, ये टोटल आपका पहले अर्निंग का सोर्स था। अब आपका अर्निंग का कितना सोर्स है? अगर मैं वाई लिमिटेड की बात करूं, अब अर्निंग का क्या सोर्स है? सर वाई लिमिटेड में जब आपने खरीदा है तो सिर्फ 18,000 ही है, इसका 10% होगा, दैट इज आपका कितना होगा? 1800। पहले की कमाई की बात करें तो क्या है और अब की कमाई की बात करें तो क्या है? यानी हमारी समझदारी की वजह से हम यहां पैसे बचाने में कामयाब हो गए, इनकम पे हमारे फर्क नहीं पड़ा है, लेकिन हमने यहां पे क्या करा, सेविंग कर लिया, यानी इनकम हमारा कांस्टेंट रह गया। और ये नॉर्मल में आप करते हो, सभी स्टूडेंट लाइफ में करते हो, यार एक काम करते हैं इसको पैसे दे देंगे तो यहां से बच जाएंगे और इतनी तो इनकम आती रहेगी, सिंपली ये चलता है हमारा। तो यहां पे यही प्रूव करना था कि इनकम पे हमारा ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ा है, ठीक है। पहले तो आप ये देखिए, फिर मैं इसको दोबारा करूंगा अभी एक फॉर्मेट के अंदर, जैसे फॉर्मेट में आपने करना है। पहले यहां तक क्लियर है? सर 9000 क्यों मल्टीप्लाई किया? क्योंकि मैंने इस कंपनी के 10% होल्ड कर रखा था और इस कंपनी के जो शेयर्स थे वो 90,000 थे, तो 90,000 का 10% 9000 ही होगा। बताइए, यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है? ठीक है। अब मैं इसको पूरे फॉर्मेट में, सेविंग तो ठीक निकाला है, सेविंग में कोई फॉर्मेट चेंज नहीं होगा, बस मैं इसको फिर से ठीक से करना चाहूंगा कि आपका किस किस तरीके से पैसे आ रहा है। ये क्या निकाला था हमने? सेविंग निकाला था, है ना, और यहां 1800 ये भी आ रहा है। इसको कर दे प्रॉपर, यहां तक क्लियर है तो बताओ। बिल्कुल 10% भी ले सकते हो। एक बार दोबारा रिपीट कर देते हैं, ठीक है।
मैं स्पेस बना लेता हूं थोड़ा। चलिए हम यहां बात करते हैं सेविंग की। पहले मैं सेविंग की बात करता हूं, कितने पैसे बचाएंगे। हमारे पास फंड अवेलेबल था दैट इज सोलह हजार आठ सौ, ये बेच के पैसा आया था दस परसेंट और हमने इन्वेस्ट किया टेन परसेंट, इन्वेस्ट किया टेन परसेंट, दैट इज आपका टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट की बात करो तो आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करोगे जिसकी वैल्यू कितनी है डेढ़ लाख, तो डेढ़ लाख का टेन परसेंट इन्वेस्ट करोगे दैट इज पंद्रह हजार, तो आपने यहां सेव कर लिया अठारह सौ। ये तो सिंपल सी बात हो गई। अब आ जाइए इनकम की। अब इनकम को मैं प्रॉपर फॉर्मेट में कर देता हूं, अब ध्यान दीजिएगा। मान लेते हैं हमारे पास ये एक्स लिमिटेड है और वाई लिमिटेड है। एक्स लिमिटेड का जो पैसा इनकम आ रहा था इक्विटी से, वो आ रहा था हमारा कितने का सर? आपका इनकम कैसे निकालेंगे? देखो चौदह हजार चार सौ रुपए आपका प्रॉफिट था जो किसके हिस्से में जाता? Share holder. अगर आपने दस परसेंट पैटर्न खरीद रखा है तो आपका दस परसेंट पे ही अधिकार रहेगा, ठीक है। इसको या तो आप सीधा डायरेक्टली चौदह सौ चालीस लिख लो या कैलकुलेशन वे में जाना चाहते हो तो चौदह हजार चार सौ रुपए डिस्ट्रीब्यूट होगा कितने में? सभी शेयर होल्डर में। एक्स लिमिटेड के शेयर होल्डर कितने हैं सर? नब्बे हजार शेयर होल्डर है। तो अगर इसे मैं नब्बे हजार में डिवाइड कर देता हूं तो एक शेयर होल्डर का हिस्सा आ गया और मेरे पास जो होल्डिंग था दस परसेंट एक्वायर करके बैठा था तो मेरे हिस्से का आया नौ हजार। इस तरीके से भी करोगे तब भी आपका आंसर चौदह चार सौ आएगा। क्लियर है? अब एमएम का अजम्पशन था कि जब कभी भी आप किसी कंपनी, ऐसी कंपनी में स्विच करोगे कि जहां पे लोन है ही नहीं, अब ध्यान देना मैं थोड़ा सा पॉइंट आगे ले जा रहा हूं, कि जब कभी भी आप ऐसे कंपनी में स्विच करोगे जहां पे लोन नहीं है तो आप मान लेना कि आपके पास कहीं बाहर से कर्जा लेते तो इतना ब्याज देना पड़ता, ये अजम्पशन लेना पड़ेगा आपको। यानी इस कंपनी में आपके पास लोन नहीं है, इसकी इनकम की अगर हम बात करें तो सिंपल सी बात है, यहां पे कितना इनकम आ रहा है हमारा अठारह सौ, दस परसेंट खरीदा है, यहां इनकम कितना है और यहां कितना है, 1440 डिबेंचर मिला के हो रहा था। हमें इक्विटी पे इनकम को कैलकुलेट करके दिखाना है। एमएम का क्या मानना था, अगर आप किसी ऐसी कंपनी में जा रहे हो जहाँ पे डेट नहीं है, तो आप पहले डेट वाली कंपनी में थे, तो ये मान लो इतना ही डेट आपके पास वहाँ पे होगा, कहीं और से पैसा अगर देते लेते उधार तो आपको इतना पैसा देना पड़ता। तो इस कंपनी में आपको डेट मानना होगा कि डिबेंचर पे अगर लेते तो सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ब्याज देना पड़ता जो डिबेंचर पे था, यानी आपको 6000 पे 6% 360 रुपए का ब्याज देना होता। इसके हिसाब से इसको थोड़ा इधर करते हैं, इसके हिसाब से 14,040 और यहाँ पे भी कितना प्रॉफिट आ गया 14,040। यानी हमने हमारी ओवरऑल हमने क्या समझाने की कोशिश करी कि हमारा इनकम जो है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ा है, इनकम हमारा कांस्टेंट रहा है और हमारा इन सेविंग और कर ली हमने, कितने की सेविंग कर ली हमने, हमने कर लिया है 1800 रुपए का हमारा सेविंग हो गया है। एमएम का यही कहना होता है। अब आप ध्यान से देखोगे ना तो ध्यान से आप देखिए, आपको इसके अंदर कंक्लूजन देना है। कंक्लूजन क्या दोगे कि as per arbitrage process, arbitrage process के हिसाब से देखा जाए तो हम अगर किसी एक्स लिमिटेड के स्विचिंग करते हैं वाई लिमिटेड में, तो उस जगह पे we are save amount rupees eighteen hundred and income will be constant. Income क्या रहेगा हमारा, कांस्टेंट रहेगा, इनकम के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन एग्जामिनर को समझाना होगा कि इनकम कैसे कांस्टेंट रहेगा, तो आपको ऐसे करके प्रूव करके आपको दिखाना होगा कि हमारा क्या है इनकम। अजम्पशन क्या लिया, इसके अंदर लोन नहीं था लेकिन आपने अजम्पशन लिया, मान लेंगे कि आप इतना ही लोन लोगे, ये आपका अजम्पशन रहेगा। यहाँ पे एमएम का पहला अजम्पशन यही है कि लीवर्ड, आपको मैंने अभी अजम्पशन के अंदर बताया ये वाला point, the person levered and company leverage, company personal leverage and company leverage, दोनों पर्सनल लीवरेज और कंपनी लीवरेज दोनों को कांस्टेंट मान के करोगे तब ये रूल अप्लाई होगा। और रियल लाइफ में देखा जाए ना तो ये वाली चीजें ना अब एप्लीकेबल नहीं रही है इतना ज्यादा, क्योंकि ये अजम्पशन बेस्ड है, हर कंपनी में ऐसा अजम्पशन तो रहता नहीं है। नॉर्मली हमारा net income approach real life की बात करें, लेकिन बुक के अंदर अभी भी ये क्वेश्चन ज्यादा ट्रेंडिंग में रहता है, एग्जामिनर पूछते हैं इसमें से क्वेश्चन। ठीक है।
आप देखेंगे जिनके पास किताब है, किताब के अंदर आपको इसका टेन ईयर के अंदर भी क्वेश्चन कराया तो दे रखा है। बुक के अंदर आप देखोगे यहाँ पे आपको इसका सॉल्यूशन में गिवन है कि बाय द शिफ्टिंग चौदह चार सौ रुपए, पंद्रह अठारह सौ सेविंग, सेम इन्वेस्टमेंट एज, आपको वही कहना होगा। सर वीडियो रुक रुक के चल रही है, प्लीज आप एक बार रिफ्रेश कर लो। किसी और बच्चे का अगर वीडियो रुक के चल रहा है या स्टक हो रहा है तो आप प्लीज आप चैट में डाल दे, मैं देख लूंगा। क्योंकि हम इक्विटी का देख रहे हैं वैल्यूएशन, इसमें डिबेंचर माइनस नहीं करेंगे। हमने मान लिया कि हमारा यहां पे डिबेंचर, जितना डिबेंचर इस कंपनी में था इतना यहां था, यही प्रूव करना था हमें। देखो प्रोग्राम की बुक में भी होगा ये क्वेश्चन। इसका एक बार कंक्लूजन पढ़ के दिखा दूं मैं, एक बार कंक्लूजन भी देख लो। कंक्लूजन कहां मिलेगा? इलस्ट्रेशन नंबर टेन था ना, टेन है ना, ये रहा, ये रहा टेन। आप कंक्लूजन पे ध्यान दीजिए, ये रहा इसका जो कंक्लूजन। देखो सॉल्यूशन पे ध्यान नहीं देना, सॉल्यूशन तो मैं कर ही रहा हूं आपको सिर्फ और सिर्फ देखिए क्या कहता है क्वेश्चन में, ध्यान देना। दस आपको पहले इसने क्या करा, एक्स लिमिटेड के अंदर चौदह सौ चालीस रुपए और ये और ये सेव करके, जो कि मैंने दिखा दिया। आप कंक्लूजन पे देखिए, by shifting from company X to Y, अगर आप कंपनी एक्स से लेके वाई में शिफ्टिंग करोगे, the investor able to get same income चौदह सौ चालीस। इन्वेस्टर जो है उसका इनकम सेम रहने वाला है चौदह सौ चालीस, one four four zero, and still having the fund अठारह सौ, और अभी भी उसके पास अठारह सौ है पैसे बचे हुए।
बताया था सेविंग हुआ था 1800, जिसको यहाँ पे इस तरीके से करके दिखा दिया मैंने। At, at his disposal he is better off not in the terms of income. Better तो है ये, लेकिन इनकम के टर्म्स में बेटर नहीं है, लेकिन but in terms of capital fund, saving के टर्म्स में ये बेटर है। हमें बताना होता है कि ये इनकम के टर्म्स में बेटर हो पाया या सेविंग, तो देखा जाए किसके टर्म्स में बेटर हो गया ये, सेविंग। ऊपर आपको सिंपल बोला हुआ है कि बोथ फर्म ईबीआईटी एंड वो सो एंड जो हमने किया है वो सारी बातें बताई है। तो आपको ये कंक्लूजन जो है ये आपको एग्जाम में लिखना बहुत जरूरी है, और लिखने का बड़ा सिंपल सा टर्म्स है। हम ये बता देंगे कि हमने इस कंपनी से इस कंपनी में शिफ्टिंग किया है, हमारा इनकम कांस्टेंट रहा है, लेकिन हमने सेविंग कर लिया है। अपने लैंग्वेज में बिल्कुल लिख सकते हो इसको। ये भी ठीक करना है इस क्वेश्चन को। सर टेन ईयर न्यू आएगी या ओल्ड वाला ही ले लें? टेन ईयर आ चुका है, आज मैंने वीडियो डाला हुआ है, टेन ईयर आ चुका है, मैं दिखा देता हूं आपको। सारे टेन ईयर आ गए हैं, नए नए पेपर लग के आ चुके हैं टेन ईयर मार्केट में। मैं आज आपको सभी को इमेज ग्रुप के अंदर शेयर करा दूंगा, दूसरा नंबर भी दे दूंगा कहां से बाय करना है, या नियर बाय शॉप से आप कहीं से भी बाय कर सकते हो। क्लियर है यहां तक? मैं एक बार फिर से इसमें टाइम क्यों ले रहा हूं, क्योंकि बच्चों को थोड़ा सा इसमें ना मुझे लगता है कि ज्यादा बताने की जरूरत है। क्वेश्चन क्या था, समझ में आया क्वेश्चन? क्वेश्चन क्या था सर? क्वेश्चन पूरा दे रखा था। पहले हमने क्या निकाला, वी निकाला। अब जहां से जहां शिफ्टिंग करना था शिफ्टिंग भी कर दिया। पहले हम क्या निकाल के बैठ गए, सेविंग। सेविंग के बाद क्या हमने कैलकुलेट कर लिया, इनकम। उसके बाद क्या देना है हमें, कंक्लूजन। एक और क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में बताइए डाउट आपका, इस वाले क्वेश्चन में डाउट। ये सामने आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा, वो पहले ऑन करना स्विच ही भूल गया था मैं, मेरी गलती थी वो। अब इस क्वेश्चन में डाउट देख लेते हैं या सॉल्व भी कर लेते हैं ना, क्या डाउट देखना। चलिए, मैं काफी देर से बोल रहा था, लेकिन वही है ना, मुझे पता ही नहीं था कि ऑफ है ट्रांसमीटर। आज जितने बच्चों के है ना डाउट, वैसे ये क्वेश्चन नहीं है प्रोग्राम, ठीक है कोई बात नहीं, प्रोग्राम में नहीं है, देख लेते हैं एक न्यू क्वेश्चन। क्या कहता है क्वेश्चन में, a firm A and B are similar except that A unlevered, यानी ए हमारा अनलीवर्ड है वाइल बी आपका बी क्या है, हैज दो लाख रुपए का, यानी बी फर्म जो है दैट इज लीवर्ड है और इसके अंदर दो लाख रुपए का डेट है, और एट द रेट कितने परसेंट का डेट है, फाइव परसेंट का, ठीक है। Assume that tax rate thirty percent, tax rate thirty percent. NOI, NOI क्या है ये मत समझना, नेट ऑपरेटिंग इनकम है ये, ठीक है। एक एनओआई वो है, अप्रोचेज है नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच, ये बोलता है अप्रोच नहीं लगाया इसने, सिर्फ नेट प्रॉफिट बता रहा है, यानी ईबीआईटी है ये। ये क्या है हमारा ईबीआईटी, इस बात का ध्यान रखिएगा। ईबीआईटी क्या है फोर्टी और यहां भी फोर्टी। आगे द कॉस्ट इक्विटी टेन परसेंट यानी कि दस प्रतिशत। Calculate value of firm if MM assumption are meet, कहता है value of firm बताइए अगर एमएम अजम्पशन मीट होता है, यानी एमएम अजम्पशन के हिसाब से एमएम अप्रोच जो है उसके अजम्पशन है। तो एमएम अजम्पशन का सिंपल सा है, आज हम थ्योरी भी देख लेंगे, क्या क्या तीनों का कंपैरिजन देख लेंगे। ये एक पॉइंट हो गया। दूसरा बोलता है कि अगर value of firm ये हो जाए, कितना हो जाए तीन साठ, then the value represent equilibrium value, if not how will, आपका सेकंड पार्ट को एक्सप्लेन करना है हमें। तो हम पहले पहला पार्ट तो हम सबने सीखा हुआ है, फर्स्ट पार्ट को कर लेते हैं। फर्स्ट पार्ट में सबसे पहले क्या माइनस करो, इंटरेस्ट, ठीक है। अब भैया इंटरेस्ट की बात करें तो जो बी है वो लीवर्ड है। अब सेम एस्पेक्ट दे रखा है, सब कुछ सेम दे रखा है, तो पहले हम अनलीवर्ड वाले का निकाल लेते हैं, इंटरेस्ट जीरो है, ईबीटी माइनस में क्या करें, टैक्स कर दें। माइनस टैक्स करेंगे तो ये चार लाख सॉरी चालीस हजार, टैक्स थर्टी परसेंट कितने आ गए, अट्ठाईस हजार। ये क्या आ गया ई एटी, यहाँ पे ई निकल सकता है, ई आ जाएगा twenty eight thousand divided by क्या है पॉइंट जीरो पॉइंट वन, अट्ठाईस लाख या दो अस्सी, बताना दो अस्सी आएगा। वी क्या दे रखा है जीरो, सॉरी डी क्या है इसमें जीरो, देन वी क्या होगा इन दोनों को ऐड करके यानी समझे? अब लीवर्ड वाले में जब ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, जब इसका के ई नहीं पता होता तो हम मान लेते हैं इसका इक्विटी यहीं पे होगा, यानी 280। डेट यहाँ पे बदल जाएगा। डेट क्या होगा हमारा, कितना दे रखा है, 2 लाख इंटू में टी, टी जीरो पॉइंट यानी 60,000, तो ये कितने आ गए, 340। पहले यहाँ तक देखिए, सीखा हुआ है हमने। देखिए जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उन बच्चों को पहले लीवरेज देखना पड़ेगा, और मैंने एक वीडियो भी डाली हुई है कि हाउ टू स्टार्ट, कैसे एफएम को स्टार्ट करें, तो उसी के सीक्वेंस में चलिए जल्दी जल्दी। अगली क्लास में जैसे हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, डिविडेंड पॉलिसी स्टार्ट कर लेंगे, बड़ा छोटा सा चैप्टर और 15 नंबर का आता है, लेकिन टीचर्स वगैरह कहते हैं कि 6 नंबर का चैप्टर, 6 या 9 का कहते हैं, लेकिन एग्जाम में मैंने अक्सर 15 का ही देखा हुआ है, वो कर लेंगे। उसके बाद एक यूनिट रह जाता है हमारा, दैट इज कैपिटल बजटिंग, ठीक है ना, वो बड़ा यूनिट है, उसके बाद वो वाला करेंगे हम। तो एक फर्स्ट यूनिट थ्योरी का है और टीवीएम है, टाइम वैल्यू ऑफ मनी, वो तो कर लेंगे। पहले इसमें बताइए कोई डाउट है तो अभी तक। No doubt. सर क्वेश्चन में 360 लिखा है बी का, उसका सेकंड में, हाँ 360 वाला दूसरा होगा। दिया का ओवरहेड वेरिएंस, ये तो मेरे दिमाग से निकल गया। नहीं निधि देखना, सभी में ये वीडियो डाल दिया था ना, how to start, सभी में डला हुआ है, सभी बैच में डला हुआ है। नहीं है एक बार स्क्रीनशॉट शेयर करना, वीडियो देखते हुए तो नहीं ले सकते। नहीं, डिविडेंड पॉलिसी हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल से थोड़ा रिलेटेड है, बाकी नहीं है।
सर लीवर्ड अनलीवर्ड का ई, क्योंकि अब बच्चों का कहना है कि सर ये बता दो लीवर्ड और अनलीवर्ड का ई हम सेम क्यों लेते हैं। सही क्वेश्चन है, इसलिए लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन पहले ही कह देता है कि ए और बी दोनों ना बिल्कुल सिमिलर हैं सारे एस्पेक्ट में, सिमिलर एक्सेप्ट लोन के टर्म्स में। लोन के टर्म्स में थोड़ा सा अलग है ये, बाकी सारे एस्पेक्ट में क्या है, सेम है। तो जो इसका ई होगा हम अजम्पशन लेते हैं कि इसका ई यही हो जाएगा और इसमें सिर्फ लोन वाला पॉइंट एड ऑन कर देते हैं फैक्टरिंग करके और ये आ जाता है। हाँ, इंटरेस्ट से जब करोगे ना कैलकुलेट इंटरेस्ट से, तो आपके पास के ई तो है नहीं ना, के ई नहीं है तो आप value of firm ई का निकाल ही नहीं सकते। एक बात सुनो, आप बोलते हो सर यहाँ पे इंटरेस्ट माइनस करो, चलो माइनस कर दिया, फिर आएगा फिर टैक्स माइनस करो, हम यहाँ तक तो पहुँच जाएँगे, लेकिन फिर ई कैसे निकालोगे? ई निकालने के लिए आपको ई ए टी अपॉन में के ई चाहिए, अब के ई तो दे नहीं रखा, समझ रहे हो, तो वो निकल ही नहीं पाएगा। आप सिर्फ डी के मदद से वी तो निकाल नहीं सकते, तो इसलिए हम अजम्पशन लेते हैं कि इसके ई को यहाँ पे ले लेते हैं और उसके साथ डी पहले से पता है और ये कर लेते हैं। अंशिका आपने किस पे नंबर पे भेजा है? कल तक मैं अभी चेक करता हूँ कितने वीडियो उसके हो गए हैं, फिर मैं कल तक अपलोड कराऊँगा सुबह। अब चलिए इसका देखते हैं बी पार्ट। बी पार्ट क्या कहता है कि हमारे फर्म का वैल्यू पता है कितना हो जाएगा, 360, और ये बी के लिए कहता है, कहता है बी इज 360, लेकिन बी का पहले वैल्यू क्या था?
तीन चालीस। यानी नए वाले फर्म की वैल्यू देखा जाए तो कहीं हमारा बीस हजार क्या है, ज्यादा है। जब बीस हजार ज्यादा है तो सिंपल सी बात है इन्वेस्टमेंट भी ज्यादा होगा। अब आपका मैं यहाँ पे बता देता हूं, आपका बी का, या फिर हम इसको ऐसे कर लेते हैं, न्यू वैल्यू देखिएगा, अगर न्यू वैल्यू आपको बताया जा रहा है थ्री सिक्सटी है, इसमें से अगर आप डेट माइनस कर दो, डेट कितना बचाया जा रहा है आपको दो लाख, तो आपको यहां पता चल गया कि भैया एक लाख साठ हजार आपका इक्विटी रहा होगा। ठीक है, ये वी था तो ये इक्विटी हो गया। अब इसमें से आपका पता है कि आपका ईबीआईटी तो वही रहेगा सेम, ईबीआईटी आपका कितना था चालीस हजार, इसमें से माइनस अगर हम इंटरेस्ट कर दें दैट इज आपका कितने परसेंट, पांच परसेंट, तो कितने होंगे, तो हमारा बचेगा कितना, ये आ गया हमारा ई बी टी, माइनस कर दो टैक्स, में प्रॉफिट निकालना चाह रहा हूं, टैक्स माइनस अगर कर देते हो तो उस सिचुएशन में क्या रहेगा हमारा तीस परसेंट नौ हजार, नाउ प्रॉफिट कितना है इक्कीस हजार। यानी इसमें सारा पूरा फॉर्मेट टैक्स वगैरह, पहले तो ये देखो कि हमारा इक्विटी वैल्यू ये है, इक्विटी वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पे एक साठ, ठीक है, और हमारा फर्म ओवर वैल्यूड है। अगर मैं बताऊं तो ओल्ड फर्म की वैल्यू जो है वो है तीन लाख चालीस हजार और जो न्यू फर्म का वैल्यू है वो है हमारा तीन लाख साठ हजार, यानी न्यू फर्म हमारा ओवर वैल्यूड है कितने से, बीस हजार। क्वेश्चन क्या कहता है, बी का तीन साठ है, then do these value represent equilibrium value of, आप ये वैल्यू ना ऐसा किस पे इक्विलिब्रियम मतलब इक्वल हो जाए, if not how will the equilibrium set. कहता है कि ये मैं पहली बात करूं तो भैया ये दोनों का वैल्यू अलग अलग है तो दोनों इक्वल हो ही नहीं सकता, पहली बात। अगर नहीं हो रहा है तो कैसे सेट करोगे, उसके लिए हमें एक अजम्पशन लेना होगा कि हम अपने टेन परसेंट शिफ्टिंग या फाइव परसेंट शिफ्टिंग जो करते थे, इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है, जहां पे दोनों का वैल्यू क्या हो जाए, बराबर हो जाए। तो पहली बात क्वेश्चन में पूछा गया कि बताइए क्या ये दोनों एक बराबर है, एक बराबर सेट हो सकता है, जवाब नो।
जवाब है नो। अब कैसे सेट करोगे? तो आप वहां पे एग्जाम्पल लोगे कि आप कितने परसेंट, आपकी इच्छा है कितने परसेंट भी शिफ्ट कर लो। मान लो आपने मान लिया कि मैं दस परसेंट शिफ्टिंग कर रहा हूं, एमएम अप्रोच क्या कहता था कि हम अपना टेन परसेंट शिफ्टिंग कर देंगे। जब आप शिफ्टिंग करोगे तो आपको क्या दिखाई पड़ेगा? सेविंग। और इनका कहना होता है जब भी आर्बिट्रेज प्रोसेस कब एंड होता है, एक थ्योरी पूछा जाता है, बताइए आर्बिट्रेज प्रोसेस कब एंड हो जाता है। आर्बिट्रेज का मतलब हम क्या करते हैं, एक कंपनी से शिफ्टिंग दूसरी कंपनी में और दूसरी कंपनी से शिफ्टिंग एक कंपनी में। तो क्वेश्चन है कि आर्बिट्रेज कब खत्म, एमएम अप्रोच के अकॉर्डिंग कब हो जाएगा खत्म? जब दोनों का value of firm सेम हो जाएगा। तो मान लेते हैं मेरे फर्म का वैल्यू एक लाख, उसके फर्म का वैल्यू एक लाख, तो जब मैं यहां से दस परसेंट बेचूंगा तो उसमें भी तो एक ही लाख इन्वेस्ट करना पड़ेगा। इनकम तो दोनों में सेम ही हो रहा था हमारा, बस कहां पे हम बच रहे थे पहले वाले क्वेश्चन में, सेविंग में। तो यहाँ पे सेविंग भी, तो ये कब हमारा एंड हो जाएगा, कब हमारा एक्सप्लेन होगा, जब हमारा ये बीस हजार रुपए हमारा क्या बढ़ जाए, वैल्यू बढ़ जाए, ठीक है ना। ये क्या बढ़ जाए हमारा, बीस हजार रुपए से वैल्यू बढ़ जाए। तो इसमें सिर्फ एक्सप्लेनेशन देना है आपको एक तरीके से। तो पहला जो क्वेश्चन है कि भैया ये क्या इक्विलिब्रियम वैल्यू हो सकता है, क्या हो सकता है डीज, तो जवाब है नहीं हो सकता, क्योंकि ये इससे कहीं बीस हजार वैल्यू ज्यादा है। आपका इक्वल वैल्यू तभी हो सकता है जब दोनों की जगह पे क्या हो, सेम value of firm. अगर हाँ ये कहता कि न्यू फर्म की वैल्यू अगर मान लो तीन चालीस है तो हाँ भैया वो तो सेट हो जाता। अब इसको सेट कैसे करोगे, आप क्या करोगे, शिफ्टिंग करोगे दस परसेंट या पांच परसेंट शिफ्टिंग करोगे, किसका, इस वाले फर्म का दस परसेंट बेच दोगे और इसी फर्म में खरीद लोगे दस परसेंट, ठीक है। वो आपको रिटर्न फॉर्म में लिखना है, प्रैक्टिकल फॉर्म में नहीं बताना है, ठीक है। इसका बस आपको रीजन लिखना है, नो और इक्विलिब्रियम, बस, और कुछ भी आगे इसमें नहीं लिखना है। मेनली आपको value of firm प्रूव करना था। इस टाइप का एक और क्वेश्चन है जिसके अंदर दो पार्ट करके मैं अलग से कर दूंगा उस क्वेश्चन को, ठीक है।